History modern India chapter three, स्वतंत्र प्रांत, मैसूर, बंगाल, पंजाब और अवध। तो आज हम लोग स्वतंत्र प्रांत के बारे में जानते हैं। देखिए, पहले मैसूर, बंगाल, पंगाल, पंजाब और अवध जो है वो मुगल साम्राज्य में था, लेकिन मोहम्मद शाह रंगीला, जिसके बारे में मैं बताया था चैप्टर टू में, काफ़ी भोगी किस्म का व्यक्ति था, जिसके कारण जो भी सूबेदार मैसूर, बंगाल, पंजाब या अवध में अपॉइंट किए गए थे वो खुद को स्वतंत्र कर लिए और इस तरह मुगल साम्राज्य से ही अलग हुआ था, अलग प्रांत बना था मैसूर, बंगाल, पंजाब और अवध। तो हम लोग एक एक करके सबसे पहले समझते हैं मैसूर के बारे में। एक बात और मैं कह दूं कि ये मेरे जितने भी क्वेश्चंस हैं वो मैं एसएससी, रेलवे, सीटेट और स्टेट पीसीएस और जितना तरह का भी एग्ज़ाम है तो मैं सभी का क्वेश्चन एक जगह इकट्ठा कर दिया हूँ। दो तीन बुक, ठीक है, दो तीन बुक का हेल्प से मैं कर दिया हूँ। तो आप थ्योरी पूरा आपको याद नहीं करना है, थ्योरी बस एक बार समझ लो और उसके बाद जो मैं क्वेश्चन बताया हूँ उसको दिमाग में रखना। चलिए, तो जैसा कि हम लोग को मालूम है कि विजयनगर साम्राज्य दक्षिण भारत में था, तो लगभग 1615 ईस्वी के बाद विजयनगर साम्राज्य का पतन हो गया, ठीक है। उसके बाद जहां पर विजयनगर साम्राज्य था, और आपको एक बात और बता दूं कि विजयनगर साम्राज्य के जो संस्थापक थे उनका नाम था हरिहर बुक्का। तो ये भी क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, हरिहर बुक्का, ये दो मिलके विजयनगर साम्राज्य का संस्था स्थापना किए थे। चलिए, खैर ये अलग बात थी। 1615 ईस्वी में विजयनगर का पतन के बाद विजयनगर साम्राज्य के अवशेषों पर राजा वाडियार ने वाडियार वंश की स्थापना की। तो देखिए, जहां पर पहले विजयनगर था वहां पर जब विजयनगर का पतन हुआ तो जो राजा वाडियार थे उन्होंने वाडियार वंश की स्थापना की। 18वीं शताब्दी में वाडियार वंश का एक अल्पवयस्क राजा बना जिसका नाम कृष्ण चिक्का राज था, ठीक है, चिक्का कृष्ण राज। ये काफी कमजोर शासक था जिसके कारण शासन का शक्ति उसके दो उत्तराधिकारियों ने अपने हाथों में केंद्रित कर लिया। उत्तराधिकारियों का नाम था नंजराज और देवराज। देखिए, जो वाडियार वंश था धीरे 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 आगे बढ़ने लगा। फिर क्या हुआ कि लास्ट में एक राजा का जो बेटा था, राजा के मृत्यु के बाद उसका जो बेटा था वो काफ़ी कम उम्र का था, तो कम उम्र का था इसीलिए काफ़ी कमज़ोर था, तो इसलिए वो नाम का राजा था, ठीक है, जो चिक्का कृष्ण राज था वो नाम का राजा था, लेकिन एक्चुअल जो पावर था, जो शक्ति था, वो दो अधिकारी के हाथ में थे, नंजराज और देवराज। तो यहाँ से आपको क्वेश्चन पूछेगा कि वाडियार वंश, ठीक है, अंग्रेजों के समय जो हैदर अली के पहले वाडियार वंश का राजा कौन था? तो आपको क्वेश्चन में ऑप्शन के अनुसार चलना होगा। अगर ऑप्शन में देगा चिक्का कृष्णराज तो आपको ऑप्शन मारना पड़ेगा चिक्का कृष्णराज। अगर ऑप्शन देगा नंजराज या देवराज तो आपको आंसर मारना पड़ेगा नंजराज या देवराज। चलिए यहाँ पर अभी तक एक क्वेश्चन पूछा है रेलवे में, वाडियार कहाँ के शासक थे? तो आंसर है मैसूर रियासत के। तो अभी तक हमने एक पैराग्राफ पढ़ा जिसमें इंपॉर्टेंट ये निकल के आ रहा है कि वाडियार कहाँ के शासक थे, तो कहाँ के थे? मैसूर के। चलिए उसके बाद क्या हुआ कि पहले हैदर अली जो था वो वाडियार वंश में, ठीक है, एक पहले सैनिक था, फिर जो राजा कृष्ण चिक्का राज था उसका अंगरक्षक बना, फिर धीरे धीरे इसकी बहादुरी के कारण इसे सेनापति बना दिया गया, फिर राजमाता का समर्थन प्राप्त किए और नंजराज और देवराज की हत्या कर दी और मैसूर की गद्दी पर बैठ गए। तो इस तरह से, ठीक है, हैदर अली को मैसूर का संस्थापक माना जाता है। वीवीआई आप नोट कर लो, हैदर अली को मैसूर का संस्थापक माना जाता है। तो मेनली हम लोग इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले पृष्ठभूमि देखेंगे, फिर हैदर अली ने बंदूक फैक्ट्री की स्थापना की उसके बारे में देखेंगे, फिर हैदर अली, ठीक है, साउथ इंडिया में हैदर अली के समय ही अंग्रेज का साउथ इंडिया में एंट्री स्टार्ट हो गया मैसूर वाले एरिया में। तो हम लोग प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध देखेंगे। उसके बाद ये हुआ था हैदर अली वारन हेस्टिंग, उसके बाद मद्रास की संधि। देख, एक क्वेश्चन आपको हमेशा पूछता है कि किसी भी युद्ध के बाद कौन सी संधि हुई थी, तो ईस्वी आपसे नहीं पूछेगा, लेकिन ये जरूर पूछेगा कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद कौन सी संधि हुई, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद कौन सी संधि हुई। तो प्रथम के बाद मद्रास की संधि, द्वितीय के बाद मंगलोर की संधि, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद कौन सी संधि हुई, तो श्रीरंगपट्टनम की संधि। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, इसके बाद कोई संधि नहीं हुआ था, बल्कि अंग्रेज पूरा कैप्चर कर लिए थे। चलो देखते हैं। तो ये हमारा हो गया आंग्ल मैसूर युद्ध, और उसके बाद हम लोग टीपू सुल्तान के बारे में जानेंगे। तो ये हमारा मैसूर राज को समझेंगे हम लोग, एक दो तीन चार पॉइंट से हम लोग पूरा मैसूर राज को समझेंगे। यदि आप स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो तो ये आप इसको पूरा नोट्स लिखना, यदि आप एसएससी या रेलवे की तैयारी कर रहे हो या अन्य एग्जाम जैसे सीटेट, तो आप सिर्फ हाईलाइटेड पोर्शन का एक नोट्स बना लो। चलो, पृष्ठभूमि। आरंभ में हैदर अली मैसूर सेना में एक सैनिक था। बाद में इसे नंजराज ने चिक्का कृष्ण राज के अंगरक्षक बनाया। इसकी वीरता से प्रभावित होकर बाद में इसे सेनापति बनाया।
1760 ईस्वी में हैदर अली ने राजमाता का समर्थन प्राप्त करके नंजराज और देवराज की हत्या कर दी और स्वयं को शासक घोषित कर दिया। तो देखिए यहाँ पर एक पॉइंट ये बन रहा है कि हैदर अली 1760 ईस्वी में क्या किया कि राजमाता का समर्थन प्राप्त कर नंजराज और देवराज की हत्या कर मैसूर की गद्दी पर बैठ गया। तो आपसे क्वेश्चन पूछता है कि मैसूर का संस्थापक कौन था? ठीक है, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, मैसूर का संस्थापक तो कौन था? हैदर अली। चलो नेक्स्ट पॉइंट अपना, बंदूक फैक्ट्री की स्थापना। हैदर अली ने 1755 ईस्वी में फ्रांसीसियों की मदद से तमिलनाडु के डिंडीगुल नामक स्थान पर एक बंदूक फैक्ट्री की स्थापना की। तो यहां से आपको क्वेश्चन निकल के आ रहा है, दो क्वेश्चन आया जो अभी तक पूछा है। पहला, डिंडीगुल क्या है? तो ये तमिलनाडु का एक नगर है। देखिए ये नगर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हैदर अली ने यहाँ पर बंदूक फैक्ट्री लगवाया था। दूसरा, किसने फ्रांसीसियों की मदद से डिंडीगुल में एक बंदूक की फैक्ट्री लगाया? तो आंसर है हैदर अली। ये जो मैं ग्रीन से लिखा हूं क्वेश्चन, ये या तो स्टेट पीसीएस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, या रेलवे का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, या एसएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। इसके लिए मैं किरण की बुक को रिफर किया हूँ, साथ साथ क्राउन की बुक को रेफर किया हूँ, लूसेंट ऑब्जेक्टिव को रिफर किया हूँ, और घटना चक्र का एसएससी प्रीवियस ईयर और रेलवे प्रीवियस ईयर, पांच बुक से मैं पूरा क्वेश्चन को एक जगह कलेक्ट किया हूँ। तो यदि आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आप क्वेश्चन साथ साथ में लिखते चला जाना। चलो, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध। धीरे धीरे अंग्रेज दक्षिण भारत की राजनीति में हस्तक्षेप करना प्रारंभ कर दिए, जिसके कारण अंग्रेजों का मैसूर प्रांत के साथ चार युद्ध हुआ, जिसे आंग्ल मैसूर युद्ध कहते हैं। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध यह हुआ था हैदर अली और वैरन हेस्टिंग के बीच में। इसमें परिणाम यह हुआ कि हैदर अली का विजय हुआ। इस युद्ध के बाद मद्रास की संधि हुई। देखिए इसके बारे में मैं आपको बता दूं, ये पहला ऐसा युद्ध था जिसमें अंग्रेज के तरफ से हैदराबाद, ठीक है, और मराठा दोनों आए थे, लेकिन फिर भी एक, एक टीम में था अंग्रेज, मराठा और हैदराबाद, लेकिन फिर भी हैदर अली ये तीनों का टीम जो एक साथ आए थे, तीनों को हरा दिया एक ही बार में। तो इसीलिए ये इतिहास का बहुत बड़ा युद्ध था। और आपसे ये भी पूछता है कि बताइए साउथ इंडिया का वैसा राजा कौन है जिसने अंग्रेजों को परास्त किया था? सबसे पहली बात तो एकमात्र हैदर अली ऐसा राजा था जो अंग्रेजों को परास्त किया था, ठीक है। और एक बात और मैं बता दूं कि अंग्रेज उस समय अकेले नहीं आए थे, अंग्रेज के साथ हैदराबाद और मराठा दोनों आए थे। मतलब कि एक तरफ आपको अंग्रेज का सेना, मराठा सेना, हैदराबाद का सेना, तीनों मिलकर अटैक करने के लिए आया था हैदर अली के पास। लेकिन हैदर अली की वीरता आप इसी से अनुमान लगा सकते हो कि तीनों की सेना को, सम्मिलित सेना को हैदर अली ने एक बार में रौंद दिया। तो आपसे यहां से क्वेश्चन पूछेगा कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध किसके किसके बीच हुआ। पहला क्वेश्चन, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध में अंग्रेजों का गवर्नर जनरल कौन था? दूसरा क्वेश्चन। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद कौन सी संधि हुई? तीन क्वेश्चन। अगर आप तीन क्वेश्चन दिमाग में रखते हो तो इससे क्वेश्चन नहीं छूटेगा। चलिए, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हैदर अली और वैरन हेस्टिंग के बीच में हुआ, ठीक है। इस युद्ध में British governor general Warren Hasting थे। तीसरा, इस युद्ध के बाद मद्रास की संधि हुई। चलिए, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, देखिए अब अंग्रेज हार के गए थे। अब अंग्रेज देखिए हार के गए, लेकिन उनके अंदर का गुस्सा अभी तक ठंडा नहीं हुआ। अपमान का बदला लेने के लिए वो फिर अटैक कर दिए। देखिए ईस्वी देखिएगा, ठीक है, ये प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था सेवेंटी, सेवनटीन सिक्सटी सेवन से सिक्सटी नाइन, और यहाँ हुआ अस्सी, मतलब लगभग दस से ग्यारह साल तक अंग्रेज अपने सेना का पूरा एकदम शक्तिशाली बनाया, ठीक है, चारों तरफ से अपने आप को सस्त अस्वस्थ, ठीक है, मजबूत किया और उत्साह लेकर फिर से, क्योंकि अपना अपमान का बदला लेना था और किसी भी तरह से वो चाहते थे कि मैसूर राज पे मेरा कैप्चर हो जाए। तो द्वितीय आंग्ल मैसूर का युद्ध 1780 ईस्वी से स्टार्ट हुआ और ये चौरासी तक चला, मतलब चार साल तक युद्ध चला था। तो अंग्रेज, ठीक है, चलिए इसमें सबसे पहले क्या हुआ था कि हैदर अली और अंग्रेज के बीच में युद्ध हो रहा था। इसी युद्ध के दौरान हैदर अली का डेथ हो गया। देखिए अब हैदर अली का डेथ हो गया, अगर मैसूर राज में हैदर अली का डेथ हो गया तो वहां की जनता पूरा भयभीत हो गई थी कि जब राजा का डेथ हुआ तो अब हमारा क्या होगा। लेकिन तुरंत ही काफी वीरता के साथ हैदर अली का जो बेटा था टीपू सुल्तान, वो कमान संभाल लिया। जैसे हैदर अली का डेथ हुआ, ये सीधा घोषणा कर दिया कि अब मैसूर को हम संभालेंगे, मैसूर का शासक हम हैं और अंग्रेजों के विरुद्ध हम लड़ेंगे। तो इस तरह मैदान में टीपू सुल्तान उतर गया। तो गौर करिएगा, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय मैसूर से हैदर अली और टीपू सुल्तान दोनों ने युद्ध किया था। और फिर से द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में गवर्नर जनरल कौन था? Warren Hastings. यहां पर आपको एक और क्वेश्चन पूछा है कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में अंग्रेजों का सेनापति कौन था? सेनापति मतलब जो युद्ध, देखिए गवर्नर जनरल खुद युद्ध करने के लिए नहीं आता था, ठीक है, वो बस जैसे गवर्नर जनरल था तो वो बंगाल का गवर्नर, मतलब कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के तरफ से भारत का गवर्नर जनरल था, ठीक है, तो वो खुद लड़ाई करने नहीं आता था बल्कि अपना सेनापति को भेजता था। तो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में आयरकूट को लड़ने के लिए भेजा था, ठीक है। तो यहां से आपको जो क्वेश्चन बनेगा वो ये पहला क्वेश्चन कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय भारत में अंग्रेजों का गवर्नर जनरल कौन था या ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो आंसर है Warren Hastings. Question number two, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय अंग्रेजों का सेनापति कौन था? तो क्वेश्चन आंसर है आयरकूट। तीसरा, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद कौन सी संधि हुई? तो मैंगलोर की संधि। तो ये तीन पॉइंट अगर आप याद रखते हो तो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध से आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए एक और क्वेश्चन है, हैदर अली की मृत्यु किस युद्ध के दौरान हुई? तो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान गवर्नर जनरल कौन था? Warren Hastings. द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय अंग्रेजों का सेनापति कौन था? आयरकुट। एक और क्वेश्चन जो छूट गया मैं बता रहा हूं, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद कौन सी संधि हुई थी? तो मैंगलोर की संधि। चलिए अब हम लोग इसके डिटेल देखते हैं। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान अठारह ईस्वी को हैदर अली की मृत्यु हो गई। मतलब लड़ते लड़ते इनकी मृत्यु हो गई। ये लगभग दो साल तक लड़ते रहे लगातार, ठीक है, और इनकी मृत्यु हो गई। काफी वीरता से इन्होंने अंग्रेजों का मुकाबला किया, लेकिन होता है ना कि लक हमेशा सबके फेवर में नहीं होता है, तो बहुत रीजन रहा और इनकी मृत्यु हो गई। इसके बाद मैसूर का राजा हैदर अली का बेटा टीपू सुल्तान बना, जिसने इस युद्ध को जारी रखा। हैदर अली की मृत्यु के बाद अंग्रेज मैसूर पर हावी हो रहे थे, लेकिन टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों को संधि करने पर मजबूर कर दिया। मैं आपको बताया था कि टीपू सुल्तान ने काफी वीरता से लड़ा और अंग्रेजों को मजबूर कर दिया संधि करने पर। चलिए, तो इसके बाद हुआ मंगलोर की संधि, ठीक है, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी। इस संधि के द्वारा ही द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त हो गया। अब हम लोग थोड़ा सा टीपू सुल्तान के बारे में जानते हैं। देखिए पहला पॉइंट, पॉइंट बाय पॉइंट देखते हैं। इन्होंने द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद अपनी राजधानी मैसूर से बदलकर श्रीरंगपट्टनम कर दी। देखिए दो बार मैसूर पर अटैक हो चुका था अंग्रेजों के द्वारा, तो अंग्रेज वहां का बहुत सारा पॉइंट के बारे में जान गए थे, ये क्या पॉजिटिव पॉइंट है, क्या निगेटिव पॉइंट है। इसलिए टीपू सुल्तान जैसे शासक बना उसे मालूम था कि अंग्रेज फिर अटैक करेंगे, तो वो सबसे पहला काम क्या किया कि अपनी राजधानी मैसूर से बदलकर श्रीरंगपट्टनम कर दिया। तो आपको यहां से क्वेश्चन पूछा है कि टीपू सुल्तान की राजधानी कहाँ थी, तो कहाँ थी? श्रीरंगपट्टनम। दूसरा क्वेश्चन ये पूछेगा कि किसने राजधानी मैसूर से बदलकर श्रीरंगपट्टनम कर दी, तो टीपू सुल्तान ने। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए पॉइंट नंबर टू, इसने बादशाह की उपाधि धारण की। चलिए देखिए ये सब पॉइंट मैं आपको सिविल सर्विसेज के लिए बता रहा हूं, एसएससी रेलवे के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप एक बार ध्यान में रखना। यदि क्वेश्चन आ गया तो कोई दिक्कत नहीं, अदरवाइज जो जो क्वेश्चन आया है मैं उसे हाईलाइट कर दिया हूं। इन्हें अनेक भाषाओं का ज्ञान था, जैसे हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, फारसी, तुर्की, अरबी, फ्रांसीसी, इटालियन। सोच लीजिए आज के डेट में आदमी इतना टेक्नोलॉजी आगे बढ़ गया है, इतना पढ़ाई में कंसर्स है, फिर भी लोग एक दो तीन भाषा मतलब तीन भाषा सीखते सीखते बहुत को है कि इंग्लिश सीख रहे हैं सीख रहे हैं, मतलब कि दस साल बीस साल तीस साल में भी उनको इंग्लिश समझ नहीं आता है। और यहाँ पर टीपू सुल्तान जो था वो हिंदी जानता था, इंग्लिश जानता था, उर्दू जानता था, फारसी जानता था, तुर्की, अरबी, फ्रांसीसी, इटालियन। तो सोचिए दिमाग से कितना, ठीक है, कितना शातिर होगा, कितना ब्रेन वाला होगा, कितना इंटेलिजेंट होगा। चलिए नेक्स्ट, टीपू सुल्तान फ्रांसीसियों से अत्यधिक प्रभावित था। जिस प्रकार फ्रांसीसी दासता से मुक्त हुए थे, उसी प्रकार टीपू सुल्तान भी अंग्रेजों से मुक्ति पाना चाहता था। इसलिए टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टनम में स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया था। देखिए भारत में मैं बता दूं कि उस वक्त डच भी थे, फ्रांसीसी भी थे, अंग्रेज भी थे, डेनिश भी थे, ठीक है, पुर्तगाली भी थे। तो टीपू सुल्तान फ्रांसीसी से काफ़ी प्रभावित था, क्योंकि फ्रांसीसी इसको हेल्प भी करते थे। देखिए फ्रांसीसी और अंग्रेज के बीच मतभेद था, तो फ्रांसीसी टीपू सुल्तान को हेल्प करते थे ताकि अंग्रेज के साथ इसका मतभेद है तो उसमें फ्रांसीसी हेल्प करते थे। तो इसलिए फ्रांसीसी से टीपू सुल्तान काफ़ी प्रभावित था। टीपू सुल्तान जो है, जिस प्रकार फ्रांसीसी अपनी दास्तां से मुक्त, गुलामी से मुक्त हुए थे, उसी प्रकार टीपू सुल्तान भी चाहता था कि हम अंग्रेज की गुलामी से मुक्त हुए। तो इसीलिए टीपू सुल्तान स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया था, मतलब ट्री ऑफ लिबर्टी। तो आपसे पूछेगा कि किस शासक ने स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया था अंग्रेजों से मुक्ति पाने के लिए, तो आंसर है टीपू सुल्तान। चलिए नेक्स्ट, फ्रांसीसियों से प्रभावित होने के कारण जैकोबिन क्लब का सदस्य बना। देखिए जैकोबिन क्लब जो है वो फ्रांसीसियों का एक क्लब था जहां पर सभी फ्रांसीसी लोग रहते थे, उन लोग मेंबर थे। तो टीपू सुल्तान फ्रांसीसियों से इतना प्रभावित हो गया था कि इस क्लब का ये एक मेंबर बन गया था। ये भारत का पहला ऐसा शासक था, गौर करिएगा, पहला ऐसा शासक था जिसने विदेशों में कई दूतावास खोले, जैसे ईरान, अरब, Iraq, Afghanistan, France, Kyrgyzstan, Mauritius. ये चाहता था कि विदेश से हम लोग का संबंध अच्छा रहे, मैसूर का संबंध अच्छा रहे, तो अपना दूतावास, अपना एम्बेसडर अनेक देशों में भेजा, जैसे ईरान, अरब, इराक, अफगानिस्तान। तो आपको क्वेश्चन एक बार पूछा है, किस शासक ने विदेशों में आधुनिक पद्धति से दूतावास स्थापित किए, तो कौन था? टीपू सुल्तान। टीपू सुल्तान की नीतियों से अंग्रेज काफी परेशान रहते थे। देखिए अब तो परेशान रहेंगे क्योंकि टीपू सुल्तान काफी इंटेलिजेंट था, काफी बहादुर था, तो अंग्रेज ऑब्वियस है कि परेशान रहते थे। इसलिए एक ब्रिटिश इतिहासकार ने टीपू सुल्तान को नई नई नीतियां चलाने वाला अशांत आत्मा कहा। देखिए इतना ज्यादा परेशान हो गए थे कि इतना खतरनाक इनके लिए एक उपाधि दे दिए, नई नई नीतियां चलाने वाला अशांत आत्मा। एक अन्य ब्रिटिश इतिहासकार ने टीपू सुल्तान को सीधा साधा दैत्य कहा। तो आप सोच लिए कितना अंग्रेज इनसे भयभीत थे, तो इनकी वीरता आप यहीं से अनुमान लगा सकते हैं। चलिए अब हम लोग आ जाते हैं तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध।
ये टीपू सुल्तान और लॉर्ड कॉर्नवालिस के बीच हुआ था, ठीक है। फिर से मैं बता रहा हूं, देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस उस समय के गवर्नर जनरल थे, ये खुद युद्ध के लिए नहीं आते थे, सेनापति भेजते थे, ठीक है। तो टीपू सुल्तान और कॉर्नवालिस के बीच, चलिए इसका परिणाम, इस युद्ध में टीपू सुल्तान की बुरी तरह से पराजित हुई, जिसमें उनको धन और साम्राज्य की हानि हुई, क्योंकि अंग्रेज धीरे-धीरे शक्तिशाली होते जा रहे थे, नए-नए तरह के शस्त्र लेके आ रहे थे, नए-नए तरह के तोप लेके आ रहे थे और अपनी सेना को मजबूत करके आ रहे थे। तो जो थर्ड एंग्लो मैसूर युद्ध हुआ था उसमें टीपू सुल्तान हार गया। टीपू सुल्तान के कई अधिकार अंग्रेजों ने छीन लिया और युद्ध का हर्जाना भी वसूला। इसके बाद श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई। इस संधि के द्वारा ही तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त हुआ। देखिए क्वेश्चन पूछता है कि तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद कौन सी संधि हुई थी, तो श्रीरंगपट्टनम की संधि। चलिए अब हम लोग आ जाते हैं चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध। तो तीसरा में टीपू सुल्तान हार गया था, लेकिन अंग्रेज पूरी तरह से मैसूर को कैप्चर नहीं किए थे, बस हर्जाना लिए थे, कुछ कुछ लिए थे और छोड़ दिए थे। फिर क्या हुआ था कि अब अंग्रेजों का मन किया कि मैसूर को पूरा अंग्रेज में मिलाना है, ठीक है, अंग्रेजी साम्राज्य में मिलाना है, तो फिर से युद्ध हो गया 1799 में टीपू सुल्तान और लॉर्ड वेलेजली के बीच में। इस युद्ध में श्रीरंगपट्टनम के किले के बाहर किले की रक्षा करते हुए 1799 ईस्वी में टीपू सुल्तान वीर गति को प्राप्त हुआ। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है और इस युद्ध में अंग्रेज विजय हुए। तो आपसे क्वेश्चन पूछता है कि टीपू सुल्तान की मृत्यु कब हुई, कहाँ हुई, ठीक है। पहला क्वेश्चन, टीपू सुल्तान की 1799 में मृत्यु कहाँ हुई, तो आंसर है श्रीरंगपट्टनम। दूसरा क्वेश्चन, टीपू सुल्तान कब मारे गए, तो 1799। ये दोनों क्वेश्चन आप याद रखना। अब अंग्रेजों ने मैसूर को वाडियार वंश के एक दो वर्षीय बालक कृष्णराज टू को राजा बनाकर स्वयं मैसूर के संरक्षक बन गए। मतलब कि नाम का बस राजा बना दिया और क्या हुआ, जैसे होता है ना कि हम नाम का आगे आपको जैसे कठपुतली टाइप से कि नाम का राजा बना दिया और पीछे से पूरा कैप्चर कर लिए, ठीक है। तो इसी तरह संरक्षक, ठीक है, अंगरक्षक संरक्षक बन गए। चलिए तो यह हो गया हमारा मैसूर। तो मैसूर में मेनली मेनली हम लोग क्या क्या देखें कि मैसूर में हम लोग देखें हैदर अली, उसके बाद हम लोग देखें आंग्ल मैसूर युद्ध, उसके बाद टीपू सुल्तान देखें, ठीक है। उसके बाद हम लोग थोड़ा, चलिए अब हम लोग आ जाते हैं बंगाल। चलिए बंगाल, तो हम लोग सबसे पहले देखेंगे संस्थापक। मैं आपको बता दूं मुर्शिद कुली खां, ठीक है। देखिए बंगाल में पहले क्या था कि मुर्शिद कुली खां वहां के सूबेदार थे, ठीक है। इसको सूबेदार किसने बनाया था, ये मुगल साम्राज्य के सूबेदार थे। जिसे बाय the way क्या हुआ कि मैं आपको अभी समझाता हूँ कि मुगल साम्राज्य का पूरा इंडिया पर कैप्चर है, तो पूरा इंडिया को एक साथ वो कैसे संभालेगा, तो हर एरिया बाय एरिया क्या करता था कि एक अपना सूबेदार को वहाँ पर लगा दिया जो उस पार्टिकुलर एरिया को संभालता था और वहाँ से टैक्स मुगल साम्राज्य को देता था। तो उसी तरह मुर्शिद कुली खां जो था वो बंगाल का क्या था, सूबेदार था। लेकिन जैसे मुगल सम्राट, ठीक है, जब आपको मोहम्मद शाह रंगीला आए तो वो काफ़ी कमज़ोर थे, उन्हें शासन में बहुत ज़्यादा दिलचस्प नहीं था, वो बस भोग विलास में डूबे रहते थे, ठीक है। तो इनका ये कमजोरी का फ़ायदा उठाते हुए मुर्शिद कुली खां क्या किया, बंगाल को स्वतंत्र कर दिया। मुगल साम्राज्य से हटके एक खुद का नया स्टेट, मतलब नया प्रांत का स्वतंत्रता घोषित कर दिया और खुद को अलग कर लिया मुगल साम्राज्य से। तो ये हुआ संस्थापक। चलिए इसके बाद हम लोग देखेंगे पृष्ठभूमि। इसके बाद देखेंगे बंगाल में अलीवर्दी खां का क्या रोल था। उसके बाद देखेंगे, देखिए बंगाल के बहुत सारे नवाब हुए, लेकिन सब नवाब हम लोग के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, तो कुछ कुछ सेलेक्टेड नवाब के बारे में हम लोग जानेंगे, जैसे अलीवर्दी खां। उसके बाद हम लोग जानेंगे सिराजुद्दौला। इनके समय दो चीज हुआ था, एक हुआ था ब्लैक होल ट्रेजेडी, एक हुआ था पलासी का युद्ध। उसके बाद हम लोग जानेंगे मीर जाफर, इनके समय भी दो चीज हुआ, एक हुआ बक्सर का युद्ध और इलाहाबाद की संधि। फिर हम लोग जानेंगे मीर कासिम, ठीक है। मीर जाफर बता दें कि ये, इन्होंने धोखा दिया था सिराजुद्दौला को। चलो मीर कासिम, उसके बाद हम लोग जानेंगे निजामुद्दौला, ये अंतिम नवाब थे बंगाल के। उसके बाद जानेंगे बंगाल में द्वैत शासन, ये द्वैत शासन बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए तो एक एक करके हम लोग स्टार्ट करते हैं। संस्थापक मुगल सम्राट मोहम्मद शाह रंगीला के समय बंगाल स्वतंत्र प्रांत के रूप में उभरा, जिसके संस्थापक मुर्शिद कुली खां थे और अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद को बनाया। देखिए नाम याद कैसे रखिएगा, मुर्शिद कुली खां, राजधानी मुर्शिदाबाद। तो मुर्शिद कुली खां बंगाल के संस्थापक थे, एकदम याद कर जाना है कि मुर्शिद कुली खां बंगाल के संस्थापक थे। क्वेश्चन है, किसने बंगाल की राजधानी ढाका के स्थान पर मुर्शिदाबाद बनाया? तो आपका आंसर क्या है, Murshid Quli Khan. Question number two, Bengal के संस्थापक कौन थे? तो मुर्शिद कुली खां। तो पहला पैराग्राफ से दो क्वेश्चन है। चलिए पृष्ठभूमि। मुगल सम्राट फर्रुखसियर ने 1717 ईस्वी में अंग्रेजों को दस्तक का अधिकार प्रदान किया था, जिसके फलस्वरूप अंग्रेजों को बंगाल में निःशुल्क व्यापार करने की अनुमति प्रदान की और अंग्रेजों का प्रवेश बंगाल क्षेत्र में हुआ। अंग्रेजों के बंगाल प्रवेश के बाद बंगाल में राजनीतिक अस्थिरता का माहौल बना, जिसके कारण आगे चलकर बंगाल के नवाब तथा अंग्रेजों के बीच संघर्ष संबंध बिगड़ने लगे। देखिए बंगाल जो था वो काफ़ी बड़ा एरिया था और काफ़ी संपन्न एरिया था। तो जैसे 1717 ईस्वी में फर्रुखसियर ने अंग्रेजों को दस्तक का अधिकार प्रदान किया, मतलब आप बंगाल, बिहार, उड़ीसा में जाइए और टैक्स फ्री बिजनेस करिए, मतलब बिजनेस करिए, बदले में हमको कोई टैक्स मत दीजिए। तो ये था 1717 का फर्रुखसियर का दस्तक, ठीक है। तो आपको बता दें कि यही बहुत घातक था। इसी से समझिए कि अंग्रेज का मनोबल बढ़ा और ये धीरे धीरे शक्तिशाली हुए, क्योंकि इनको व्यापार तो करना था लेकिन टैक्स देना नहीं था, तो टैक्स फ्री व्यापार करने का इजाज़त दिया था फर्रुखसियर। क्यों? क्योंकि उसका एक मामूली सा फोड़ा था, उसका इलाज कर दिया। तो पहले का शासक लोग आप समझ सकते हैं कि थोड़ा सा फोड़ा हुआ, इलाज कर दिया, बस पूरा तीनों स्टेट दे दिया कि जाओ भाई तुम व्यापार करो और हमको पैसा भी नहीं चाहिए, टैक्स भी नहीं चाहिए। तो देखिए अब अंग्रेज तो बंगाल में आ गए, बंगाल, बिहार, उड़ीसा। जैसे बंगाल, बिहार, उड़ीसा आए तो देखिए कि यहाँ पर बहुत संपन्न है, यहाँ बहुत खेती होता है, ठीक है। तो अब वो क्या करते थे कि भारत से कच्चा माल उठा लेते थे, ठीक है, क्योंकि वो ज़बरदस्ती सस्ता में मिलता था, फ्री में मिल जाता था, ज़बरदस्ती ले लेते थे और उधर जाके बेचते थे, जिससे उनको बहुत मुनाफा होता था। तो इसलिए वो बंगाल की राजनीति में धीरे धीरे दखल देना स्टार्ट किए और वो अंदर से सोचने लगे कि जिस तरह से हम अदर कैप्चर, हम ऐसा कर लेते हैं कि बंगाल पे सीधा कैप्चर कर लेते हैं, क्योंकि सबसे समृद्ध समय, उस समय का सबसे समृद्ध जो इलाका था वो बंगाल था। तो इसलिए उन लोग का मन बंगाल की ओर बढ़ने लगा। और एक बार जब देखिए धीरे धीरे व्यापार करने आए और उसको धीरे धीरे राजनीति में इंटर करने लगे, तो आप खुद सोचिए कि जब राजनीति में इंटर करेंगे तो आपस में क्या होगा, मतभेद होगा। तो मतभेद होगा तो उसके बाद क्या होगा, युद्ध होगा। तो उसी तरह फिर युद्ध स्टार्ट हुआ। चलिए अब हम लोग देखते हैं अलीवर्दी खां। देखिए बहुत सारे नवाब हुए, एक नवाब उसमें अलीवर्दी खां भी थे, इनके बारे में समझते हैं। अलीवर्दी खां बंगाल के प्रमुख नवाबों में से एक थे। ये मोहम्मद शाह रंगीला की अनुमति लेकर अपने पद को संवैधानिक बनाया। इस कार्य के लिए मोहम्मद शाह रंगीला को 2 करोड़ रुपए घूस दिए। तो अलीवर्दी खां के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा आपको ये जानना है कि बंगाल का जो ये पद था, नवाब का पद, इसको ये संवैधानिक बनाए थे, बस। चलिए सिराजुद्दौला VVI, हम लोग सिराजुद्दौला भी बंगाल के एक नवाब थे। इनके समय एक घटना घटा था, ब्लैक हॉल ट्रेजेडी। चलिए इस घटना के बारे में आपको बताते हैं। इसको हम लोग काल कोठरी, काल कोठरी त्रासदी भी कहते हैं, जो 1756 ईस्वी में हुआ था और कहीं ना कहीं यही जिम्मेदार था प्लासी का युद्ध के लिए। चलिए देखते हैं। देखिए इसमें क्या हुआ था कि एक कमरा में, ठीक है, एक हॉल में अंग्रेज को 146 अंग्रेज को बंद कर दिया गया और 2 दिन तक छोड़ दिया गया। तो पूरा दम घुटने से लगभग लगभग बहुतों का डेथ हो गया था। 123 अंग्रेज का डेथ हो गया था और 23 अंग्रेज बचे थे, जिंदा बचे थे। उसी 23 अंग्रेज में एक अंग्रेज का नाम था हॉलवेल। तो वही अपना बयान दिया था, ब्लैक होल ट्रेजेडी के बारे में डिटेल किया था। तो चलिए देखते हैं।
एक अंग्रेज अधिकारी हॉलवेल के अनुसार सिराजुद्दौला ने 20 जून 1756 ईस्वी को रात में 146 अंग्रेजों को 18 फुट लंबी तथा 14 फुट 10 इंच चौड़े एक कमरे में कैद कर लिया। दो दिन बाद हॉलवेल सहित 23 अंग्रेजों को छोड़कर बाकी सारे अंग्रेज मारे गए। इस घटना को इतिहास में ब्लैक होल ट्रेजेडी कहा जाता है। ये कलकत्ता के फोर्ट विलियम किले में हुआ। ये जो घटना हुआ था ये कलकत्ता में हुआ था। तो देखिए ब्लैक होल ट्रेजेडी से हम लोग का दो क्वेश्चन पूछता है। पहला, ये कब हुआ था और ये किसके शासनकाल में हुआ था। चलिए, ब्लैक होल ट्रेजेडी कहाँ घटी थी? तो कलकत्ता में। दूसरा, किसके शासनकाल में ब्लैक होल ट्रेजेडी हुआ था? चलिए, एक क्वेश्चन आपसे पूछता है कि फोर्ट विलियम किला को किसने बनवाया था? तो गौर करिएगा, ये अंग्रेजों ने बनवाया था। चलिए, सिराजुद्दौला के समय ही पलासी का युद्ध हुआ था, ठीक है, वीवीआई। चलिए, पलासी का युद्ध देखिए, हम आपको देखिए ब्लैक होल ट्रेजेडी जब हुआ तो अंग्रेज काफी क्रुद्ध हो गए, ठीक है, काफी एंग्री हो गए और पूरा एकदम षड्यंत्र करना स्टार्ट कर दिए। अब अंग्रेज जानते थे कि बंगाल का नवाब, ठीक है, आर्थिक रूप से और सैन्य रूप से काफी मजबूत है, तो बंगाल के नवाब को हराना इतना आसान नहीं है। तो वो क्या किए, वो पूरा गेम कर दिए। गेम क्या किए कि जो भी बड़ा बड़ा अधिकारी था उसको पैसा देके, ठीक है, सत्ता का लालच देके, कि मतलब कि जैसे भी बन पाया पूरा षड्यंत्र करके अपने तरफ अपने पार्टी में मिला लिए। तो बोला जाता है कि जो पलासी का युद्ध था वो पूरा भारत के इतिहास का सबसे बड़ा षड्यंत्रकारी युद्ध था। मतलब ये युद्ध हुआ ही नहीं था, युद्ध स्टार्ट हुआ पंद्रह ही मिनट में खत्म हो गया। क्यों? अब बाय the way कि मेरे, मेरे पास क्रिकेट का ग्यारह टीम है, अगर मेरा दस टीम, मेरे टीम का दस प्लेयर दूसरा टीम के तरफ से खेल दे, मतलब जाए और जबरदस्ती आउट हो जाए, जाए खुद ब खुद आउट हो जाए, तो क्या होगा, युद्ध खत्म। तो बस यही हुआ था, पलासी का युद्ध भी यही हुआ था कि मतलब जैसे स्टार्ट हुआ तो सिराजुद्दौला का जो जितना भी सैनिक था वो सब अंग्रेज के तरफ हो गया और खुद को मार लिया, मतलब कि उल्टा सिराजुद्दौला का सैनिक को ही मार दिया, ठीक है। और आपको एक बात और बता दूं कि सिराजुद्दौला का जितना भी तोप था उसमें बारूद का जगह आटा भर दिया था खुद। तो ये युद्ध पंद्रह मिनट में ही समाप्त हो गया था। तो इतिहास का ये बहुत बड़ा षड्यंत्रकारी युद्ध था और ये युद्ध में अंग्रेज विजय हुए। और मैं आपको बता दूं, बंगाल उस समय का सबसे बड़ा और सबसे संपन्न राज था। तो अंग्रेज जब बंगाल के नवाब को हराएँ तो आपको बोला जाता है कि भारत में शासन का अंग्रेज का यह प्रवेश द्वार है। फिर से गौर करिएगा, क्योंकि बंगाल सबसे शक्तिशाली, सबसे बड़ा, सबसे संपन्न। जब बंगाल को हरा दिए, अब अगर इंडियन क्रिकेट टीम में अगर सबसे मजबूत टीम ऑस्ट्रेलिया को हरा दिए तो हम लोग बोल सकते हैं कि हाँ भैया हम लोग का प्रवेश द्वार खुल गया। तो उसी तरह प्लासी का युद्ध के बाद ऐसा माना जाता है कि भारत में अंग्रेजी शासन का प्रवेश द्वार खुल गया, क्योंकि इन्होंने सबसे मजबूत, सबसे संपन्न और सबसे बड़े साम्राज्य बंगाल को हराया था पलासी के युद्ध में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है पलासी का युद्ध। ये सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। कहाँ? हुगली नदी के किनारे पलासी में। Sirajuddaula versus Robert Clive, VVI. ये आपसे पूछता है कि पलासी का युद्ध किसके किसके बीच हुआ, तो सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच हुआ था। चलिए परिणाम। ये इतिहास का सबसे बड़ा षड्यंत्रकारी युद्ध था, जिसमें सिराजुद्दौला को सेनापति मीर जाफर ने सिराजुद्दौला के साथ विश्वासघात किया था, जिसके कारण सिराजुद्दौला पराजित हुआ और उसकी हत्या हो गई। तो देखिए अभी भी हम लोग क्या करते हैं, आपस में जब बात करते हैं तो वैसा कोई अगर लगता है कि विश्वासघाती है तो उसको हम लोग मीर जाफर का उपनाम देते हैं कि भाई तुम मीर जाफर, ठीक है। तो मीर जाफर फेमस हो गया विश्वासघाती के लिए, मतलब देशद्रोह के लिए, विश्वासघाती के लिए। तो मीर जाफर नाम से ही आपको क्लियर है। चलो अब इससे क्वेश्चन कैसा कैसा पूछ रहा है। पलासी की लड़ाई के समय अंग्रेज सेना का नेतृत्व किसने किया था? Robert Clive. एकदम याद रखना एक एक पॉइंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट लड़ाई है। दूसरा क्वेश्चन, पलासी के युद्ध के समय मुगल सम्राट कौन था? तो यह था आलमगीर टू। तीसरा क्वेश्चन, पलासी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी। सिराजुद्दौला ने कलकत्ता का नाम बदलकर अलीनगर कर दिया था। ये एक note number one. Note number two, इस युद्ध के बाद अंग्रेज का भारत पर शासन करने का द्वार खुला। नोट नंबर थ्री, इस युद्ध के समय मुगल सम्राट आलमगीर द्वितीय थे। तो पलासी का युद्ध में आपको बस तीन पॉइंट याद रखना है कि पलासी का युद्ध पहला पॉइंट सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ। पलासी का युद्ध सिराजुद्दौला जो बंगाल का नवाब था और रॉबर्ट क्लाइव के बीच हुआ। तीसरा, पलासी का युद्ध के समय मुगल सम्राट आलमगीर द्वितीय थे। और चौथा, पलासी के युद्ध ने ही भारत में अंग्रेजों का शासन का प्रवेश द्वार खोल दिया। चलिए अब हम लोग जानते हैं। अब देखिए क्या हुआ कि पलासी का युद्ध में अंग्रेज जीत गए और अंग्रेज ने, ठीक है, मीर जाफर को वादा किया था कि तुम विश्वासघात करो, तुम मेरा सपोर्ट करो, तुम मेरा साथ दो, तो मीर, ठीक है, सिराजुद्दौला के बाद बंगाल का नवाब तुमको मैं बना दूंगा। क्योंकि अंग्रेज चाहते थे कि बंगाल का नवाब वैसा व्यक्ति बने जो मेरे सपोर्ट में हो, ठीक है, जिससे हम अपने तरीका से घुमा सके, नचा सके, मतलब कि एक पट कठपुतली की तरह हम उसका यूज कर सकें। तो सिराजुद्दौला को पलासी के युद्ध में मार दिया गया और मीर जाफर को गद्दी पर बैठा दिया गया। चलिए नवाब बनने के बाद मीर जाफर ने तत्कालीन मुगल सम्राट आलमगीर टू से क्लाइव को 24 परगना का जागीर दिलवाई, जिसे क्लाइव का जागीर कहते हैं। देखिए अब अंग्रेज को खुश करने के लिए क्या हुआ कि रॉबर्ट क्लाइव जो था उस समय का जो गवर्नर था, ठीक है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गवर्नर था रॉबर्ट क्लाइव, तो ये क्लाइव को क्या किया कि ब्रिटिश ये मुगल सम्राट आलमगीर द्वितीय से 24 परगना, परगना मतलब आप समझ सकते हैं एक ब्लॉक, एक ठीक है पाँच छः दस गांव का मिला के एक परगना होता है, तो 24 परगना इसको फ्री में दे दिया ताकि अंग्रेज मेरे से खुश हो जाए। तो इसी जागीर को क्लाइव का जागीर कहा जाता है। चलिए, तो आपको हो सकता है क्वेश्चन पूछ सकता है कि क्लाइव की जागीर किसने दिलवाई थी, ठीक है, मीर जाफर। दूसरा पॉइंट, मीर जाफर को कर्नल क्लाइव का गधा या सियार कहा जाता है। क्यों? क्योंकि कर्नल क्लाइव जैसे इसको चाहता था वैसे घुमाता था, बोला उठो तो ये उठता था, बोला बैठो तो बोला बैठता था। चलिए क्वेश्चन है, किसे कर्नल क्लाइव का गधा कहते हैं? तो मीर जाफर। ये सब सब पूछा हुआ क्वेश्चन है जो मैं ग्रीन से बता रहा हूं। 1760 ईस्वी में बंगाल के अस्थायी गवर्नर हॉलवेल ने मीर जाफर पर आरोप लगाया कि वो डचों का साथ दे रहा है, इसलिए मीर जाफर को नवाब के पद से हटा दिया गया। देखिए बाद में क्या हुआ कि मीर जाफर जो है वो धीरे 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 अंग्रेज के बारे में जाना कि अच्छा ये हमारे लिए ठीक नहीं है, ठीक है, तो क्या हुआ कि अंग्रेज के विरुद्ध होने लगा, ठीक है, और डच का साथ देने लगा। तो हॉलवेल को ये समझ में आ गया अंग्रेज को, और क्या किया, इस पर एक आरोप लगा दिया कि तुम डच का साथ दे रहे हो, इसको गद्दी से हटा दिया। मीर कासिम, उसके बाद गद्दी पे कौन बैठा? मीर कासिम। अलीवर्दी खां के बाद मीर कासिम बंगाल का सबसे योग्य नवाब था। इसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से बदलकर मुंगेर कर दिया तथा मुंगेर में उसने एक बंदूक फैक्ट्री की स्थापना की। देखिए अब ये मीर कासिम जो था वो बहुत चालाक था, बहुत इंटेलिजेंट था। ये जानता था कि मुर्शिदाबाद बंगाल में काफ़ी षड्यंत्र होता है, काफ़ी राजनीति होता है और यहाँ पर अंग्रेज हावी हो चुके हैं। तो ये सोचा कि क्यों ना हम अपना राजधानी बंगाल से हटा के बिहार के मुंगार, मुंगेर में कर दें, तो इससे क्या होगा कि अंग्रेज का आना जाना हलचल थोड़ा कम होगा और हम अपने आप को थोड़ा मजबूत कर सकते हैं। और ये भी जाना कि अंग्रेज के पास टेक्नोलॉजी है, बंदूक है, तोप है, तो हम भी क्यों ना अपना एक बंदूक फैक्ट्री लगाते हैं। तो ये सबसे पहले क्या काम किया कि मुर्शिदाबाद से अपनी राजधानी को हटाकर मुंगेर कर दिया और वहां पर एक बंदूक फैक्ट्री लगाया। तो क्वेश्चन है किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर कर दिया? तो आंसर है मीर कासिम। प्रत्येक भारतीय को दस्तक। देखिए अंग्रेज का प्रभाव कम करने के लिए, जैसे अंग्रेज को फर्रुखसियर ने 1717 ईस्वी में बंगाल, बिहार, उड़ीसा में फ्री टैक्स फ्री बिजनेस करने का इजाजत दिया था, तो ये क्या किया सत्रह ईस्वी में प्रत्येक भारतीय को बिहार, बंगाल और उड़ीसा में निःशुल्क व्यापार, मतलब बिना टैक्स व्यापार करने के लिए छूट प्रदान कर दिया। देखिए ये भी धीरे धीरे अंग्रेज के खिलाफ जाने लगा।
चलिए, उसके बाद इसी के समय एक पटना हत्याकांड हुआ था सत्रह ईस्वी में। पटना में मीर कासिम ने अंग्रेज अधिकारी एलिस की हत्या कर दी। अब देखिए धीरे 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 अंग्रेज के खिलाफ जाते जाते क्या हुआ, पटना में एक अंग्रेज अधिकारी से, ठीक है, इसकी हत्या कर दी। तो अब अंग्रेज क्या हुआ कि इससे पूरा विरुद्ध हो गए, ये समझ गए ये हमारे फेवर का नहीं है, तो इसको गद्दी से हटा दिए। सत्रह ईस्वी के बाद अंग्रेजों ने मीर कासिम को नवाब के पद से हटाकर उसके स्थान पर पुनः मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया। ठीक है, तो फिर आ गया मीर जाफर। इसी के समय में बक्सर का युद्ध लड़ा गया। तो बक्सर के युद्ध में बता दूं, जितना बार आप वीवीआई कर सकते हो कर लो, इतिहास का सबसे बड़ा युद्ध है बक्सर का युद्ध। चलिए, तो इसके बारे में मैं आपको सबसे पहले समझाता हूं। देखिए, अब मीर कासिम को गद्दी से हटा दिया था, ये एकदम पूरा भड़का हुआ था। तो ये क्या किया, बंगाल का नवाब था मीर कासिम, ये अवध का नवाब था शुजाउद्दौला, ठीक है, उसको भी अपने टीम में मिला लिया क्योंकि वो भी अंग्रेज से खफा था। एक और था शाह आलम द्वितीय, ये मुगल सम्राट था, इसको भी अपने टीम में मिला लिया और अपना तीनों का एकदम सम्मिलित सेना, मतलब आप सोच सकते हैं कि एक बार में पूरा मीर कासिम मतलब बंगाल का सेना जो इसके फेवर में थे, अवध का सेना और मुगल सम्राट का सेना, एक तरफ पूरा ये तीनों का सम्मिलित सेना और एक तरफ अंग्रेज अकेले, छोटा सा अंग्रेज अकेले। लेकिन ये युद्ध इतना खतरनाक रहा कि वो अंग्रेज ये तीनों का सम्मिलित सेना को हरा दिए। फिर से गौर करिएगा, एक अंग्रेज ये तीनों का सम्मिलित सेना को हरा दिए, तो आप सोच लीजिए बंगाल, अवध और मुगल सम्राट तीनों, मतलब भारत का सबसे बड़ा बड़ा शक्ति को एक ही बार में परास्त। तो जब एक ही बार में परास्त हुआ तो ये युद्ध जो था वो निर्णायक युद्ध था। और इसके बाद से आप मान सकते हैं कि अंग्रेज का डायरेक्ट या इनडायरेक्ट पूरा भारत पर कब्जा हो गया। क्यों? क्योंकि अब अंग्रेज के खिलाफ वैसी कोई शक्ति नहीं बची थी जो अंग्रेज को, ठीक है, चुनौती दे सकती थी। क्योंकि जो जो बड़ा बड़ा शक्ति था वो अकेले नहीं बल्कि तीनों शक्ति एक बार आई थी और फिर भी अंग्रेज ने तीनों को एक साथ हरा दिया। तो सोच लीजिए कितना बड़ा युद्ध था, कितना भयानक युद्ध रहा होगा। तो चलिए इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा जानते हैं। इस समय अंग्रेज का जो सेनापति था वो था हेक्टर मुनरो, ठीक है, और इधर था मीर कासिम बंगाल का नवाब, शुजाउद्दौला अवध का नवाब, शाह आलम द्वितीय मुगल सम्राट। क्वेश्चन देखिए इससे कैसा कैसा पूछा। ये सत्रह ईस्वी में होता है, यह भी याद रखना है। बक्सर के युद्ध के समय अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया? तो हेक्टर मुनरो। बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था? तो मुगल सम्राट कौन था? शाह आलम द्वितीय। चलिए, इसमें अंग्रेजों का विजय हुआ तथा मीर कासिम की मृत्यु।
इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। मीर कासिम को जब नवाब के पद से हटाया गया तो उसने मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय तथा अवध के नवाब शुजाउद्दौला को अपनी तरफ मिला लिया, क्योंकि ये दोनों भी अंग्रेज के रवैये से काफी परेशान थे। और उसके बाद तीनों का सम्मिलित सेना अंग्रेज के साथ बक्सर में, बिहार में है बक्सर, 1764 में एक टीम में अंग्रेज, दूसरा टीम में बंगाल, अवध, मुगल सम्राट, इन लोग का तीनों का सम्मिलित सेना अंग्रेज और इन तीनों के बीच युद्ध हुआ और इस युद्ध में अंग्रेज का विजय हुआ। चलिए नोट, बक्सर के युद्ध को पलासी के युद्ध से ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि इस युद्ध में अंग्रेजों ने भारत की तीन प्रमुख शक्तियों को सम्मिलित रूप से पराजित किया और इस युद्ध के बाद ही अंग्रेजों की शक्ति भारत में स्थापित हुई। तो एक और आपसे क्वेश्चन पूछता है कि इलाहाबाद की संधि कब हुई? 1765। बक्सर के युद्ध के बाद कौन सी संधि हुई थी? तो इलाहाबाद की संधि, ये याद रखना। अब देखिए, अब अंग्रेज क्या हुआ कि अब तो इसको हरा दिया तीनों को, तो अंग्रेज पूरा क्या किया, सब अपना जितना भी था सब इन लोग पे थोप दिया और क्या किया, बंगाल, बिहार, उड़ीसा तीनों का दीवानी मतलब टैक्स, मतलब कि ये तीनों स्टेट से जितना भी टैक्स आएगा वो अब मुगल सम्राट के पास नहीं जाएगा बल्कि अंग्रेज के खाता में आएगा। मतलब तीनों उस समय का जो बंगाल था उसमें आपको यूपी का एंट्री करता था, थोड़ा आसाम था, आज का बांग्लादेश था, कुछ बिहार था, कुछ झारखंड था, इतना बड़ा बंगाल था। तो पूरा बंगाल का राजस्व, पूरा बिहार का राजस्व और पूरा उड़ीसा का राजस्व अपने अंडर में ले लिया। मतलब कि समझ लिए कि भारत में डायरेक्ट रूप से या इनडायरेक्ट रूप से अंग्रेज का कैप्चर हो गया और अब कोई वैसी शक्ति नहीं बची जो अंग्रेज से डायरेक्ट लोहा ले सकती थी, अंग्रेज के विरुद्ध खड़ा हो सकती थी। तो अंग्रेज डायरेक्ट या इनडायरेक्ट भारत में अंग्रेज का सत्ता, मतलब अंग्रेज का जो झंडा था वो भारत में गड़ गया। चलिए, इलाहाबाद की संधि 1765। बक्सर के युद्ध के बाद अंग्रेजों ने 1765 ईस्वी में इलाहाबाद की संधि की और बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा में टैक्स या दीवानी का अधिकार प्राप्त किया। 1765 में मीर जाफर की मृत्यु हो गई। देखिए, बंगाल का नवाब कौन था? मीर जाफर। निजामुद्दौला, ये मीर जाफर का अल्पवयस्क पुत्र था। चलिए, बंगाल में द्वैत शासन, तो यहां से भी तीन चार क्वेश्चन पूछता है। अंग्रेजों ने बंगाल के नवाब निजामुद्दौला के साथ एक संधि कर ली और सुरक्षा की दृष्टि से 1765 ईस्वी में बंगाल में द्वैत शासन लगा दिया। ये द्वैत शासन 1765 ईस्वी में रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा लगाया गया और 1772 ईस्वी में वारेन हेस्टिंग्स ने बंगाल में द्वैत शासन को समाप्त कर दिया। तो आपको क्वेश्चन पूछता है, द्वैत शासन मतलब क्या हुआ? मतलब कि आप नाम के लिए कठपुतला के जैसा आप शासक हो, लेकिन पूरा टैक्स हम वसूल करेंगे, मतलब इनडायरेक्ट रूप से पूरा का पूरा सत्ता मेरे हाथ में है, जो हम चाहेंगे वो होगा, मतलब मेरा कानून चलेगा, सब कुछ मेरा चलेगा, आप बस दिखावे के लिए शासक हैं। तो इसी को बोलते हैं द्वैत शासन। ठीक है, तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा बंगाल में द्वैत शासन कब से कब चला? 1765 से 1772। क्वेश्चन नंबर 2, बंगाल में द्वैत शासन किसने लगाया था? Robert Clive.
क्वेश्चन नंबर तीन, बंगाल में द्वैत शासन किसने समाप्त किया? वैरन हेस्टिंग। अब क्वेश्चन नंबर फोर, बंगाल में द्वैत शासन कब लगा? सत्रह सौ पैंसठ। बंगाल में द्वैत शासन कब समाप्त हुआ? सत्रह सौ बहत्तर। ये पांच क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। चलिए अब हम लोग आते हैं पंजाब। तो पंजाब को समझने के लिए आपको सबसे पहले सिख धर्म समझना पड़ेगा, तभी आप पंजाब को अच्छे से समझ सकते हैं। तो पंजाब को हम लोग समझेंगे तीन पहलू से। पहला, सिख धर्म। सिख धर्म में हम लोग जानेंगे कि दस गुरु कौन-कौन से थे, इस इन गुरु का इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्क कौन सा है, खालसा पंथ क्या था, बंदा बहादुर क्या था, कौन था। उसके बाद पंजाब राज के संस्थापक राजा रंजीत सिंह, बहुत इंपॉर्टेंट है, पंजाब राज के संस्थापक राजा रंजीत सिंह। उसके बाद अब देखिए, अब जिस तरह से अंग्रेजों का बाकी के साथ युद्ध हो रहा था तो पंजाब के साथ भी ऑब्वियस था, क्योंकि अंग्रेज पूरा भारत नहीं, भारत के बाहर भी वो कैप्चर करना चाह रहे थे। तो आंग्ल सिख युद्ध हुए, दो युद्ध हुआ, ठीक है, प्रथम और द्वितीय। उसके बाद हम लोग इसी में जानेंगे थोड़ा सा कोहिनूर के बारे में, कोहिनूर जो हीरा था उसका कहानी हम लोग समझेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं सिख धर्म से। सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव थे। सिख धर्म में दस गुरु हुए जो इस प्रकार है। पंद्रहवीं शताब्दी में सिख धर्म, ठीक है, आया और इसके संस्थापक थे गुरु नानक देव। सिख धर्म के बारे में मैं थोड़ा सा बता दूं कि ये मूर्ति पूजा के अगेंस्ट है। चलिए, इनके पिता का नाम था कालो महतो, मतलब ये, ठीक है, ये मूर्ति पूजा के अगेंस्ट है। ये जब बचपन में स्कूल जाते थे गुरु नानक देव, तो इनकी प्रतिभा के कारण इनको मतलब कि जो उस समय का जैसा स्कूल था वो आज के जैसा नहीं है कि हिस्ट्री चलता था, मैथ्स चलता था, साइंस चलता था। उस समय, ठीक है, स्कूलों में शिक्षा के रूप में धार्मिक किताबें पढ़ाई जाती थी, मतलब कि धर्म के बारे में बताया जाता था। तो इनका जो सेंस था, इनका जो इंटेलिजेंस था, वो उस समय टीचर के बाहर था, मतलब कि टीचर के बस के बाहर ये थे, ठीक है, मतलब इनका नॉलेज टीचर के नॉलेज से भी ज़्यादा था। तो इसलिए ये अपना स्कूलिंग आधा में ही छोड़ दिए थे, क्योंकि ये, ठीक है, इनको लग रहा था कि मतलब कि ये पूरा सत्य असत्य की खोज के लिए वो निकल गए और ये पंद्रहवीं शताब्दी में सिख धर्म का स्थापना की। तो चलिए अब आपसे ये भी पूछ सकता है कि सिख धर्म के संस्थापक कौन थे, तो गुरु नानक देव। चलिए, इनसे अभी तक दो क्वेश्चन पूछा है। पहला, इनका जन्म चौदह सौ और चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में पंजाब के तलवंडी नामक स्थान पर हुआ, जो वर्तमान में ननकाना साहब से जाना जाता है। ये वर्तमान में पाकिस्तान में। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि गुरु नानक देव का जन्म कहाँ हुआ, तो ऑप्शन में आपको तलवंडी भी दे सकता है, ननकाना साहब भी दे सकता है, क्योंकि उस समय उसका नाम था तलवंडी और वर्तमान में उसका नाम है ननकाना साहब। तो आपको क्वेश्चन पूछा है गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था। देखिए सिखों के दस गुरु हुए, उनका आप सीक्वेंस जरूर याद रख लेना, पहले कौन, दूसरे कौन, तीसरे कौन, क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछा है एसएससी में कि गुरु रामदास के बाद कौन हुए, ठीक है, इस गुरु के पहले कौन गुरु थे, तो आपको सीक्वेंस याद करके रखना है। चलिए इनका दूसरा काम, इन्होंने संगत, संगत का मतलब होता है धर्मशाला व्यवस्था, साथ में रहने का व्यवस्था, तथा पंगत, पंगत का मतलब होता है सामूहिक भोजन की व्यवस्था नामक प्रथा का प्रचलन किया। मतलब कि ये एक व्यवस्था, एक प्रथा का प्रचलन किए, मतलब जिसमें आदमी साथ में रह सकता है और साथ में खाना खा सकता है। 1539 में इनकी मृत्यु करतारपुर नामक स्थान पर हो गई। इन्होंने ही करतारपुर नगर, ठीक है, बसाया था। तो देखिए करतारपुर में हुआ था जो वर्तमान में पाकिस्तान में है, और करतारपुर नगर इन्होंने ही बसाया था। अपनी मृत्यु के पहले इन्होंने अपना उत्तराधिकारी गुरु अंगद देव को बनाया। ये सिखों के पहले गुरु थे, ठीक है। तो इनके एक शिष्य थे गुरु अंगद देव, तो ये अपना उत्तराधिकारी मतलब दूसरे नंबर के गुरु किनको बना दिए, गुरु अंगद देव। तो इनसे अभी तक एक ही बार क्वेश्चन पूछा है कि गुरु नानक देव का जन्म कहाँ हुआ है। चलिए अब हम लोग आते हैं गुरु अंगद देव। वास्तविक नाम लहना। इन्होंने सिखों के लिए गुरुमुखी लिपि का आविष्कार किया। अब आपको लिपि क्या होता है, देखिए कोई भी भाषा लिखने का उसका एक अपना पार्टिकुलर, ठीक है, रूल्स होता है, रूल्स रेगुलेशंस होता है, उसी को लिपि बोलते हैं। जैसे हिंदी का जो है वो देवनागरी लिपि है, इंग्लिश का जो है वो लैटिन लिपि है। तो उसी तरह सिखों का उन्होंने, ठीक है, सिखों का जो भाषा, तो उसके लिए उन्होंने गुरुमुखी लिपि का आविष्कार किया। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस किस गुरु ने सिखों के लिए गुरुमुखी लिपि का आविष्कार किया, तो कौन है, गुरु अंगद देव। बस इनका एक ही इंपॉर्टेंट है। देखिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस हाईलाइटेड पॉइंट आप याद रखो। गुरु अमरदास, गुरु अमरदास की पुत्री बीबी भानी का पति रामदास थे। देखिए मतलब कि जो रामदास थे वो गुरु अमरदास के दामाद थे। गुरु अमरदास की एक पुत्री थी जिसका नाम था बीबी भानी। बीबी भानी को एक बार अकबर क्या हुआ था कि गोविंद वाल नामक स्थान पर, ठीक है, बहुत सारा जमीन दान में दिया था। तो वहीं पर गुरु अमरदास जो है वो बावड़ी, एक झील मतलब सीढ़ी नुमा झील, एक झील था जिसमें सीढ़ी बना हुआ था, उसका निर्माण करवाए। तो बस गुरु अमरदास के बारे में इतना ही इंपॉर्टेंट है कि इन्होंने गोविंदवाल में एक सीढ़ी नुमा झील का निर्माण करवाया। चलिए अब इनके दामाद थे गुरु रामदास, मतलब इनकी बेटी का हस्बैंड।
ये अपने बाद गुरु रामदास को क्या किए, गद्दी पर बैठा दिए। अकबर ने गुरु रामदास को 500 बीघा जमीन दी थी, जिस पर रामदास ने अमृतसर तालाब तथा रामदासपुर नगर नामक नगर बनवाया। बाद में इस शहर का नाम अमृतसर हो गया। भी भी आई अमृतसर नगर किसने बसवाया? Guru Ramdas. Question number two, Amritsar तालाब किसने बनवाया? गुरु रामदास। इन्होंने अपने पुत्र अर्जुन देव को अपना उत्तराधिकारी बनाया। इनके समय से ही गुरु का पद पैतृक हो गया। ठीक है, अब आपसे एक और क्वेश्चन पूछ सकता है कि किसने गुरु का पद पैतृक बना दिया? पैतृक मतलब उसका बेटा, फिर उसका बेटा, फिर उसका बेटा, मतलब उसी का वंश का होना चाहिए। तो ये इन्होंने गुरु का पद को पैतृक बना दिया। तो आपसे क्वेश्चन है, गुरु रामदास के बाद कौन गुरु बने? तो देखिए आपसे क्वेश्चन, दो क्वेश्चन यहाँ पर है कि किस गुरु ने गुरु का पद पैतृक बनाया? क्वेश्चन नंबर टू, किसने अमृतसर नगर को बसाया? तो गुरु रामदास। गुरु अर्जुन देव, इन्होंने अमृतसर तालाब में हरमंदर साहब, मतलब जो अभी वर्तमान में गोल्डन टेम्पल है, का निर्माण करवाया। वीवीआई गोल्डन टेम्पल का निर्माण कौन करवाया? गुरु अर्जुन देव। किस गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी? देखिए इन्होंने सिखों के धार्मिक ग्रंथ आदि ग्रंथ की रचना की। जिस तरह हिंदू में गीता है, ठीक है, मुस्लिम में कुरान है, उसी तरह सिख में, ठीक है, एक धार्मिक ग्रंथ है जिसका नाम है आदि ग्रंथ। तो इन्होंने जो सिखों के धार्मिक ग्रंथ है आदि ग्रंथ, इसकी रचना की। ये गुरुमुखी भाषा में है तथा इसमें गुरु नानक की जीवनी है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा है कि किस गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी? तो गुरु अर्जुन देव। किस गुरु ने आदि ग्रंथ की रचना की? तो गुरु अर्जुन देव। किस गुरु ने हरमंदर साहब मतलब गोल्डन टेम्पल का निर्माण किया? तो गुरु अर्जुन देव। देखिए जहांगीर के विद्रोही पुत्र खुसरो को समर्थन देने के कारण जहांगीर ने इनकी हत्या कर दी। देखिए जहांगीर का दो एक पुत्र था, वो जहांगीर से ही विद्रोह कर दिया था सत्ता के लिए, तो जहांगीर उससे काफी नाखुश था, ठीक है, तो उसको वो मरवाना चाहता था। तो उसी में उसी दौरान क्या हुआ था कि ये जो थे गुरु अर्जुन देव, वो खुसरो की मदद किए, तो इससे जहांगीर काफी क्रुद्ध हुआ और गुस्सा से, ठीक है, गुरु अर्जुन देव की हत्या करवा दी। तो आपसे क्वेश्चन पूछा है किस गुरु ने विद्रोही पुत्र खुसरो की सहायता की थी? चलिए छठे नंबर के हैं गुरु हरगोविंद। अपने पिता के बदले जहांगीर को हर्जाना नहीं देने के कारण जहांगीर ने इन्हें दो साल तक ग्वालियर के किले में कैद रखा था। देखिए गुरु अर्जुन देव को एक तो इनको क्या किए थे कि इनकी मृत्यु करवा दी और प्लस हर्जाना भी लगा दिया और बोले अगर तुम हर्जाना नहीं दोगे तो तुम्हारा बेटा से हर्जाना वसूलेंगे, ठीक है।
जहांगीर। तो इनका बेटा था गुरु हरगोविंद, तो हर्जाना नहीं दे सका, इसलिए इनको दो साल तक ग्वालियर के किले में कैद रखा था। इन्होंने सिखों को, अब देखिए जब वो ग्वालियर के किले से बाहर आए तो इनके अंदर पूरा क्रोध भरा हुआ था, ठीक है, बदले की आग में जल रहे थे। तो इन्होंने सिखों को लड़ाकू जाकू जाति में परिवर्तित किया और उन्हें मांस तथा शराब का सेवन की अनुमति प्रदान की। इन्होंने कहा कि आपको मजबूत बनना है तो इसलिए आप मांस खाओ, शराब पियो और मजबूत बनो और लड़ाकू बनो, ताकि अगर तुम्हारा कोई अपमान करे तो तुम बदला ले सको। सात नंबर, गुरु हर राय, औरंगजेब का भाई दारा शिकोह इनसे मिलने आया था, इसलिए औरंगजेब इनसे नाखुश था। देखिए अब उस समय होता क्या था कि सत्ता के लिए भाई भाई में लड़ाई होता था, ठीक है, तो औरंगजेब उसका भाई उसका भाई में लड़ाई होता था और सब एक दूसरे को मार देता था। जो सबसे शक्तिशाली रहा वो सत्ता पर बैठ गया। तो उसी तरह औरंगजेब का जो भाई था दारा शिकोह, वो भी औरंगजेब और उसके बीच सत्ता का लड़ाई चल रहा था। तो उसी दौरान ये इनसे मिलने आया था। तो औरंगजेब को जब पता चला तो इनसे नाखुश हो गया था। इन्होंने अपने बड़े बेटे को छोड़कर अपने छेटो छोटे बेटों को उत्तराधिकारी बनाया। ये देखिए गुरु हर राय को मालूम था कि मेरा जो बड़ा बेटा है, ठीक है, वो सिख धर्म के प्रति बहुत ज़्यादा वफादार नहीं है, तो इसीलिए, और मुगल के प्रति बहुत वफादार है, तो कहीं सिख धर्म को कोई नुकसान ना हो जाए, इसलिए गुरु हर राय ने अपने बड़े बेटे को नहीं बल्कि अपना छोटा बेटा को, ठीक है, गुरु का पद दे दिया। चलिए, तो आठवें गुरु थे गुरु हरकिशन। इनके गुरु बनते ही इनका अपना बड़ा भाई राम राय के साथ विवाद हुआ, क्योंकि राम राय स्वयं गुरु बनना चाहता। देखिए अभी हम आपको बताए थे कि गुरु हर राय अपना छोटा बेटा गुरु हरकिशन को गद्दी दे दिए। अब इनका जो बड़ा भाई था राम राय, इनके साथ विवाद हो गया। वो, वो बोला था कि भाई हम बड़ा है तो हम बनेंगे गुरु। जब राम राय को गुरु का पद नहीं मिला तो उन्होंने अपना धर्म चलाने की कोशिश की, लेकिन असफल रहे। ठीक है, वो सोचे कि अच्छा चलो हमको नहीं मिला तो ठीक है, हम अपना धर्म चलाएंगे, लेकिन उनको सफलता नहीं मिली, क्योंकि धर्म चलाने के लिए आप में टैलेंट होना चाहिए और आपके अंदर अगर शक्ति है तभी आप धर्म चला सकते हैं। उन्होंने अपना उत्तराधिकारी अपने चाचा तेग बहादुर को बनाया। तो जो ये गुरु थे गुरु हरकिशन, ये अपना उत्तराधिकारी किसको बनाया? अपने चाचा गुरु तेग बहादुर। चलिए, एक बार क्या हुआ था कि चेचक में ये सभी की सहायता कर रहे थे और इस दौरान इनकी मृत्यु हो गई थी। चलिए, नौवें नंबर के गुरु, गुरु तेग बहादुर, अन्य नाम बकला के बाबा। इस्लाम ना स्वीकार करने के कारण इनकी हत्या औरंगजेब ने कर दी थी, क्योंकि ये कश्मीरी पंडित एवं अन्य हिंदुओं को मुसलमान बनने का विरोध करते थे। इनकी हत्या जहां की गई वहीं शीशगंज गुरुद्वारा दिल्ली में बनाया गया। देखिए शीशगंज गुरुद्वारा हम खुद गए हैं दिल्ली के, जो आपको, अ, चांदनी चौक है उसी के बगल में है। तो इनकी हत्या औरंगजेब ने करवा दी थी। औरंगजेब के बारे में मैं आपको बताऊंगा जब हिस्ट्री पढ़ाऊंगा, मिडिएवल हिस्ट्री। तो औरंगजेब इतिहास का इतना ज़्यादा कट्टर शासक था कि लगभग लगभग आप इसी बात से अनुमान लगा सकते हो कि कई इतिहासकार कहते हैं कि लगभग एक करोड़ प्लस हिंदू और सिख को वो इस्लाम धर्म में बदलने के लिए प्रेशराइज किया और अगर वो नहीं बदले तो उन्होंने उनकी हत्या करवा दिया था। तो ये जो थे गुरु तेग बहादुर, ये कश्मीर में पहले पंडित बहुमत में थे, ठीक है। तो वहाँ के पंडितों को ये जो औरंगजेब है वो जबरदस्ती इस्लाम में कन्वर्ट करवा रहा था। तो ये जो हिंदू थे और पंडित थे इनको अपोज कर रहा थे गुरु तेग बहादुर और मना कर रहे थे कि आप इस्लाम स्वीकार ना करो। तो इससे क्रोधित होकर औरंगजेब गुरु तेग बहादुर का हत्या करवा दिया। चलिए, दसवें एवं अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह, गुरु तेग बहादुर के पुत्र, दसवें एवं अंतिम गुरु, इन्हें सच्चा पातशाह कहा जाता। सोचिए, जिनकी पिता की सिर्फ इसलिए हत्या करवा दी क्योंकि उसने इस्लाम धर्म स्वीकार नहीं किया, तो सोचिए इनके अंदर कितना क्रोध रहा होगा, कितना अंदर से गुस्सा रहा होगा। तो मैं आपको कभी बताऊंगा डिटेल में, ठीक है, चमकौर के युद्ध के बारे में कि महज 20 से 21 सिख सैनिक ने, ठीक है, 10 लाख के मुगल सेना को हरा दिया था। मैं आपको कभी डिटेल में बताऊंगा। चलिए, तो ये गुरु तेग बहादुर के पुत्र थे, दसवें एवं अंतिम गुरु थे। वीवीआई गुरु गोविंद सिंह दसवें थे और अंतिम थे क्योंकि इन्होंने गुरु का पद समाप्त कर दिया था और दस ही तक थे। इन्हें सच्चा पातशाह कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन है, सिखों के अंतिम गुरु कौन थे? गुरु गोविंद सिंह। खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? गुरु गोविंद सिंह। चलिए खालसा पंथ समझते हैं। देखिए, खालसा पंथ मतलब होता है कि एक तरह का सैनिक तैयार किए थे, ठीक है, सिख सैनिक तैयार किए थे। बैसाखी के दिन गुरु गोविंद सिंह ने सिखों को मजबूती प्रदान करने के लिए खालसा पंथ की स्थापना की। इसके बाद पुरुषों अपने नाम में सिंह तथा महिलाएं अपने नाम में कौर लगाना प्रारंभ की, ठीक है। खालसा पंथ मतलब इसमें लगभग लगभग आपको अस्सी हजार से अधिक सैनिक हो गए थे, मतलब कि सिख सैनिक को ही खालसा बोलते हैं। चलिए, पांच ककार। गुरु गोविंद सिंह ने सिखों के लिए पांच ककार अनिवार्य कर दिया। मतलब कोई भी सिख है तो आप पांच चीज हमेशा आपके साथ रहना चाहिए। पहला कंघा, कंघा मतलब कंघी जिसे हम लोग बाल झाड़ते हैं। दूसरा केस, मतलब आपका केस बड़ा बड़ा होना चाहिए, आपको कटवाना नहीं। तीसरा कड़ा, हाथ में जो पहनते हैं। चौथा कृपान, मतलब भुजाली, अगर आप सच्चे सिख हैं तो आपके पास हमेशा भुजाली रहेगा। और चौथा कच्छा, आप हमेशा कच्छा के साथ रहोगे, मतलब कच्छा पहने रहोगे। चलिए पंच प्यारे, तो चलिए पंच प्यारे बताने से पहले मैं आपको थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड बताता हूं। देखिए, अब इतना ज़्यादा वो रोष में थे क्योंकि देखिए उस समय क्या हो रहा था कि बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी हो रहा था। महज इस्लाम नहीं स्वीकार करने के चलते लोगों को मार काट दिया जा रहा था। एक करोड़ की जनसंख्या का कत्लेआम हुआ था। तो आप सोच सकते हैं ये कितना बड़ा नरसंहार रहा होगा। तो गुरु गोविंद सिंह, ठीक है, सिख धर्म की बचाव के लिए, क्योंकि सिख धर्म हमेशा दूसरों का बचाव किया है, तो बचाव के लिए इन्होंने एक परीक्षा लिया। परीक्षा में क्या हुआ कि टेंट के बगल में बहुत सारे भीड़ थे, ठीक है, बैसाखी के दिन बहुत भीड़ था। तो गुरु गोविंद सिंह ने कहा कि मैं परीक्षा लूंगा और जो परीक्षा में पास होगा उस वो खालसा पंथ, ठीक है, वहीं से स्टार्ट होगा और हम सिख का एक सैनिक तैयार करेंगे। तो ये क्या किए, बोले सिख धर्म के लिए कौन अपना जान दे सकता है। तो एक व्यक्ति सामने आया, ये उसको लेके गए, बगल में एक टेंट लगा हुआ था, वहां पर एक चमचमाता हुआ तलवार था। तो जब बाहर निकले तो तलवार से खून आ रहा था, तो सबको लगा कि उस आदमी का हत्या हो गया। फिर बोले कौन है जो सिख धर्म के लिए अपना जान दे सकता है, अपने आप को कुर्बान कर सकता है। तो एक व्यक्ति और आया, तो फिर से वही चीज़ हुआ, उसको अंदर लेके गए और तलवार से, ठीक है, जब बाहर निकले तो तलवार से पूरा खून निकल रहा था, तो सबको लगा। तो इसी तरह वो पांच बार पूछे तो पांच व्यक्ति आया, तो बाद में पांचवा व्यक्ति को भी अंदर लगे, उसके बाद सभी को बाहर लेके आ गए। वो किसी को मारे नहीं थे, बस टेस्ट ले रहे थे। तो इसी पांच व्यक्ति को पंच प्यारे बोलते हैं और इसी पंच प्यारे से खालसा पंथ का स्टार्ट हुआ। मतलब पहले ये पांच, उसके बाद छह सात आठ करते हुए अस्सी हजार सैनिक बन गया था। चलिए, तो खालसा पंथ की स्थापना के समय गुरु गोविंद सिंह ने अपने अनुयायियों की परीक्षा ली, जिसमें पांच लोग उत्तीर्ण हुए, इसे पंच प्यारे बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, गुरु गोविंद सिंह ने गुरु पद समाप्त कर दिया। हमको बताए थे क्योंकि ये अंतिम गुरु थे। देखिए, इस समय एक बार क्या हुआ था कि एक बार बाढ़ के समय जो आदि ग्रंथ था जिसको अर्जुन देव ने बनाया था, ठीक है, तो वो बाढ़ में क्या हुआ था, समाप्त हो गया था। तो ये क्या किए थे, फिर से लिख दिए थे। देखिए एक मिनट, ये थोड़ा सा आदि ग्रंथ, देखिए आदि ग्रंथ अर्जुन देव ने बनाया था। तो ये आदि ग्रंथ क्या था, ये एक धार्मिक ग्रंथ था जो गुरुमुखी भाषा में था और गुरु नानक की इसमें जीवनी भी था। तो ये आदि ग्रंथ जो था ये समा बाढ़ में क्या हुआ था, बह गया था। तो गुरु नानक देव क्या किए कि फिर से आदि ग्रंथ उसको लिख दिए थे। तो इसीलिए इस आदि ग्रंथ को दसम पातशाह का ग्रंथ भी कहा जाता है। चलिए, जफरनामा क्वेश्चन पूछा किस गुरु ने जफरनामा लिखा था, तो गुरु गोविंद सिंह। देखिए, औरंगजेब के कहने पर गुरु गोविंद सिंह के दो पुत्रों को दीवार में चुनवा दिया गया था। जब गुरु जी को पता चला तो वह औरंगजेब को एक जफरनामा मतलब विजय की चिट्ठी फारसी भाषा में लिखे, जिसमें औरंगजेब को चेतावनी दी कि तेरा साम्राज्य नष्ट करने के लिए खालसा पंथ तैयार हो गया है। तो इसी को बोलते हैं जफरनामा। तो जफरनामा कौन लिखा था, गुरु गोविंद सिंह। फिर आपको बताएंगे गुरु गोविंद सिंह और मुगल सैनिक के बीच में एक युद्ध हुआ था। मेरा मानना है कि हर भारतीय को वो युद्ध के बारे में जानना चाहिए। आप YouTube में देखिए, आप बुक में ढूंढिए, इतिहास में इस पे एक मूवी भी बनना चाहिए। उस युद्ध को बोलते हैं चमकौर का युद्ध। यहाँ पर आपको सिख सैनिक की बहादुरी का पता चलेगा, जहां महज कुछ 20 से 30 सिख सैनिक 10 लाख मुगल सैनिक पर भारी पड़ गए थे। तो आप सोच लीजिए, इसीलिए आप चमकौर का युद्ध के बारे में कभी मुझे फुर्सत मिला तो मैं डिटेल में आपको बताऊंगा। चलिए, मृत्यु 1708 ईस्वी में नांदेड़ आंध्र प्रदेश नामक स्थान पर गुलखा नामक पठान ने इनकी हत्या कर दी। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा, गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु कब हुई? तो 1708 ईस्वी में। गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु किसने की? तो गुलखा नामक पठान ने। चलिए, नांदेड़ नामक गुरुद्वारा इनकी समाधि। एक बार क्वेश्चन पूछा है कि नांदेड़ में इनकी हत्या हुई थी, इसलिए वहां पर एक गुरुद्वारा बनाया गया जहां पर इनकी समाधि है। तो क्वेश्चन आपसे है, नांदेड़ नामक गुरुद्वारा में किसकी समाधि है? तो गुरु गोविंद सिंह। चलिए, गुरु गोविंद सिंह दसवें गुरु थे और अंतिम गुरु थे। इसके बाद गुरु का पद समाप्त हो गया। उसके बाद सिखों का नेतृत्व करने के लिए किसी ना किसी को तो चाहिए था। तो उसके बाद क्या हुआ कि अब गुरु नहीं बल्कि अब राजनीतिक नेता बना। तो जो बंदा बहादुर था वो प्रथम सिख का राजनीतिक नेता था। ठीक है, ये गुरु नहीं था बल्कि गुरु गोविंद सिंह के बाद सिखों का प्रथम राजनीतिक नेता था। तो गौर करिएगा, ये गुरु नहीं था, ये राजनीतिक नेता थे। ये सिखों के पहले सेनापति, पहले नेता थे। इनका उद्देश्य पंजाब में सिख राज की स्थापना करना था। सिंध प्रांत के मुगल सूबेदार वजीर खां की हत्या करने के कारण 1716 ईस्वी में मुगल सम्राट फर्रुखसियर ने बंदा बहादुर की हत्या करवा दी। देखिए, अब गुरु गोविंद सिंह का, ठीक है, हत्या हो गया था, तो इसीलिए ये भी काफी क्रोध थे। तो इनको मौका मिला तो मुगल सूबेदार जो वजीर खां थे, ठीक है, सिंध प्रांत के, तो तेग बहादुर क्या किया, उसकी हत्या कर दी। तो इससे क्रोधित होकर जो फर्रुखसियर था वो बंदा बहादुर की हत्या कर दिया। चलिए, इससे क्वेश्चन ये है, सिखों के पहले राजनीतिक नेता कौन थे? बंदा बहादुर। बंदा बहादुर की हत्या किस मुगल सम्राट ने करवाई? तो फर्रुखसियर। चलिए, तो ये हम लोग देख लिए सिख धर्म के बारे में। अब हम लोग देखते हैं कि पंजाब एज ए स्टेट, ठीक है, एज ए प्रांत। देखिए, तो आपको थोड़ा सा समझा देते हैं। देखिए, जब बंदा बहादुर की हत्या हो गया, उसके बाद जो सिख धर्म था, ठीक है, वो पंजाब राज में क्या हुआ कि छोटा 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 टुकड़ा में बट गया। तो उस तरह से बारह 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 छोटे छोटे स्वतंत्र राज का स्थापना हुआ, जो खुद को मिसल कहते थे, ठीक है, तो बारह मिसल बना। चलिए, राजा रंजीत सिंह, तो पहला क्वेश्चन यहीं पर आता है कि पंजाब राज की स्थापना किसने किया? तो राजा रंजीत सिंह। चलिए, राजा रंजीत सिंह सुकरचकिया मिसल के थे। वीवीआई, राजा रंजीत सिंह किस मिसल के थे? तो सुकरचकिया मिसल के। किसे पंजाब में सिख राज का संस्थापक कहते हैं? राजा रंजीत सिंह। इन्हें पंजाब में सिख राज का संस्थापक कहा जाता है। रंजीत सिंह को दो उपाधि मिला था, एक लघु नेपोलियन, ये अंग्रेज के द्वारा मिला था, और दूसरा राजा या महाराजा की उपाधि, क्योंकि मैं अभी आपको बताऊंगा जमान शाह के द्वारा लाहौर विजय के बाद मिला था। इसका मैं अभी आपको डिटेल बताऊंगा।
राजा रंजीत सिंह और जमान शाह। जमान शाह अफगानिस्तान के शासक थे। राजा रंजीत सिंह की अल्प आयु को देखकर जमान शाह ने सुकरचकिया मिसल पर आक्रमण करने की सोची। चलिए, जमान शाह का प्रथम आक्रमण। सत्रह सौ छियानवे ईस्वी में जमान शाह ने सुकरचकिया मिसल पर आक्रमण किया, लेकिन वो असफल रहे। जमान शाह का द्वितीय आक्रमण। सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में जमान शाह ने पुनः पंजाब पर आक्रमण किया। इस बार रंजीत सिंह ने वीरता से युद्ध करते हुए जमान शाह को भागने पर मजबूर कर दिया। भागने के क्रम में जमान शाह का बारह तोप चिनाब नदी में गिर गया, जिसे नदी से निकलवा कर रंजीत सिंह ने जमान शाह को वापस भिजवा दिया। सोचिए कि उसका तोप निकलवाया और उसको वापस भिजवा दिया, तो ये इनकी वीरता को डिफाइन करता है। चलिए, रंजीत सिंह का लाहौर पर अधिकार सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। राजा रंजीत सिंह की वीरता से प्रभावित होकर जमान शाह ने सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में राजा रंजीत सिंह को लाहौर पर अधिकार करने के लिए आमंत्रित किया। सोच लीजिए खौफ कि मतलब वो खुद आमंत्रित किया कि आओ तुम अधिकार कर लो, जिसके फलस्वरूप सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में रंजीत सिंह ने लाहौर पर अधिकार कर लिया और लाहौर को अपनी राजधानी बनाया। चलिए, तो यहां से आपको क्वेश्चन पूछता है, रंजीत सिंह ने लाहौर पर अधिकार किस राजा से प्राप्त किया था? तो राजा जमान शाह। और इसी आपको अभी बताया था ना, देखिए ये पॉइंट अभी आपको बताया था राजा। और जब लाहौर पर विजय हुआ तो जमान शाह ने राजा रंजीत सिंह को राजा या महाराजा की उपाधि दी थी। चलिए, उसके बाद हम लोग आते हैं अमृतसर की संधि 1809 ईस्वी। 1809 ईस्वी तक। उसके बाद धीरे धीरे क्या हुआ कि रंजीत सिंह जो थे वो और भी जैसे जम्मू कश्मीर, ठीक है, और भी इलाका को जीतते हुए अपना साम्राज्य काफी बड़ा कर लिए थे और काफी शक्तिशाली। ये इतना ज्यादा वीर थे, ठीक है, कि अंग्रेज जब तक राजा रंजीत सिंह रहे तब तक अंग्रेज कभी लड़े नहीं, क्योंकि अंग्रेज को मालूम था कि हो सकता है कि हम हार जाएं, ठीक है। तो ये काफी वीर थे। तो जब तक राजा रंजीत सिंह जिंदा रहे अंग्रेज कभी भी पंजाब पे दखल नहीं दिया। लेकिन इनकी मृत्यु के बाद के शासक उतने शक्तिशाली नहीं थे, वे कमजोर पड़ गए और अंग्रेज का पंजाब में आक्रमण हुआ, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं आंग्ल सिख युद्ध, और पंजाब गया। चलिए, 1809 ईस्वी तक राजा रंजीत सिंह ने अपने क्षेत्र का काफी विस्तार कर लिया था, जिसके कारण अंग्रेजों के अधीन क्षेत्र तथा राजा रंजीत सिंह के अधीन क्षेत्र आपस में सटने लगे। इसलिए दोनों के क्षेत्र का सीमा का निर्धारण करने के लिए अमृतसर की संधि की गई।
मतलब कि अमृतसर की संधि में क्या हुआ था कि ये क्षेत्र अंग्रेज का है, ठीक है, ये क्षेत्र राजा रंजीत सिंह का है, तो कौन क्षेत्र किसका है, तो इसके लिए एक संधि किया गया था, अमृतसर की संधि। इस संधि, ये संधि राजा रंजीत सिंह तथा भारत के governor general Lord Minto one के पुत्र चार्ल्स मेटकॉफ के बीच हुई। तो वीवीआई क्वेश्चन पूछता है, अमृतसर की संधि किसके किसके बीच हुई, तो राजा रंजीत सिंह और चार्ल्स मेटकॉफ। इस संधि के द्वारा सतलज नदी को अंग्रेजों के अधीन क्षेत्र तथा राजा रंजीत सिंह के अधीन क्षेत्र के बीच का सीमा माना गया। मतलब ये सतलज नदी के एक तरफ का सीमा अंग्रेज का और इस नदी के दूसरे तरफ का सीमा राजा रंजीत सिंह का। तो क्वेश्चन नंबर टू, किस नदी को, देखिए यहां पर आपको क्वेश्चन भी पूछा है, राजा रंजीत सिंह और अंग्रेज के बीच अमृतसर की संधि में किस नदी को सीमा निर्धारित किया गया, तो सतलज नदी। अमृतसर की संधि किसके बीच हुई, तो राजा रंजीत सिंह और चार्ल्स मेटकॉफ। कब हुई, 1809 ईस्वी। चलिए एक और आपको नोट करवाना चाहूंगा, चार्ल्स मेटकॉफ को भारतीय इतिहास में प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। चलिए, रंजीत सिंह की मृत्यु अठारह सौ उनचालीस ईस्वी। अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में रंजीत सिंह की मृत्यु हो गई। इनकी मृत्यु के बाद खड़क सिंह अगले शासक बने। वीवीआई क्वेश्चन पूछा है, रंजीत सिंह के उत्तराधिकारी कौन थे, मतलब रंजीत सिंह के बाद गद्दी पे कौन बैठे, तो खड़क सिंह। ये एक अयोग्य शासक थे जिसके कारण अंग्रेजों की नजर पंजाब क्षेत्र पर पड़ी और अंग्रेजों का पंजाब पर आक्रमण हुआ। चलिए, तो अंग्रेज और पंजाब के बीच दो आक्रमण हुए, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध और द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध। चलिए, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध, अंग्रेज वर्सेस सिख, परिणाम सिखों का पराजय। इस युद्ध के बाद लाहौर तथा भैरोवाल की संधि हुई। तो आपसे बार बार क्वेश्चन पूछा है कि भैरोवाल की संधि किस युद्ध के बाद हुई, तो प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के बाद। चलिए क्वेश्चन क्या है, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध तथा द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध के समय पंजाब के शासक कौन थे, तो शासक थे दिलीप सिंह। दूसरा क्वेश्चन है, भैरोवाल की संधि किस युद्ध के बाद हुई, तो प्रथम आंग्ल सिख युद्ध। चलिए, द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध, डलहौजी मतलब अंग्रेज वर्सेस सिख, परिणाम राजा दिलीप सिंह का पराजय, पंजाब पर अधिकार। महाराजा दिलीप सिंह को पचास हजार पाउंड वार्षिक पेंशन देकर पढ़ाई के लिए उनकी माता के साथ इंग्लैंड भेज दिया गया। मतलब अंग्रेज बोला भाई तुम लोग कुछ पढ़ लिख लो, ठीक है, तुम लोग पढ़े लिखे नहीं हो तो तुम ऐसा करो कि हम तुमको पंजाब हमको दे दो, तुमको हम पचास हजार का पेंशन देंगे वार्षिक, आराम से तुम रहना खाना मस्त रहना और जाओ लंदन जाओ और जाकर वहाँ पर पढ़ाई लिखाई करो। तो वो अपनी माँ को लेकर इंग्लैंड चले गए। इंग्लैंड जाकर राजा दिलीप सिंह ने ईसाई धर्म स्वीकार कर लिया, मतलब क्रिश्चियनिटी को फॉलो कर लिया, तथा कोहिनूर हीरा इंग्लैंड की महारानी विक्टोरिया को भेंट स्वरूप दे दिया। तो आपके मन में भी आता होगा कि क्या जो हम लोग का कोहिनूर हीरा भारत का था वो क्या हम लोग इंग्लैंड से ला सकते हैं? तो भैया आप किसी को गिफ्ट कर दिए हो तो ला सकते हो, तो नहीं ला सकते हो। तो ये जो राजा दिलीप सिंह थे ये गिफ्ट कर दिए थे। अब इसका भी कहानी बहुत रोचक है, सुनाते हैं। देखिए एक बार क्या हुआ था कि इनके पास कोहिनूर हीरा था, ये अंग्रेज को पता नहीं था। एक बार इसी तरह एक पार्टी चल रहा था, तो पार्टी में ये अपना मतलब कि अपना दिखाने के लिए, शान शौकत दिखाने के लिए ये बोल दिए कि मेरे पास एक ऐसा हीरा है कि हम अगर चाहें तो एक सब एक महीना तक पूरा इंग्लैंड को खाना खिला सकते, इत, इतना वैल्यूएबल हीरा है। तो ये धीरे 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 ये बात चला गया, रानी के कान तक गया। तो रानी फिर उनको बुलाई और उसको ज़बरदस्ती बोली कि अब हमको तुम गिफ्ट करो। तो इस तरह से उनको जब मतलब कि ना चाहते हुए भी गिफ्ट करना पड़ गया था। चलिए नोट, राजा रंजीत सिंह ने भंगी मिसल से लाहौर और अमृतसर छीने। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि जो लाहौर और अमृतसर थे वो पहले भंगी मिसल का था, तो राजा रंजीत सिंह ने भंगी मिसल से छीना था। रंजीत सिंह ने लाहौर को पंजाब की राजनीतिक राजधानी तथा अमृतसर को पंजाब की धार्मिक राजधानी बनाई। क्यों? क्योंकि गोल्डन टेम्पल अमृतसर में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, धार्मिक राजधानी अमृतसर और राजनीतिक राजधानी लाहौर। राजा रंजीत सिंह ने अमृतसर विजय में जमजमा नामक तोप प्राप्त किया था। यह भी पीसीएस में पूछा हुआ है कि जमजमा नामक तोप किस विजय के बाद उसे मिला था, तो अमृतसर विजय के बाद। चलिए अब हम लोग समझते हैं कोहिनूर हीरा की कहानी। देखिए कोहिनूर हीरा के बारे में बताते हैं। देखिए एक माना जाता है कि भारत में, ठीक है, एक कोयले के खान से एक हीरा मिला था, कोहिनूर हीरा। उस समय जो शासक थे वो शाहजहां थे। तो शाहजहां उस समय कोहिनूर हीरा पूरे विश्व का सबसे बड़ा हीरा था। तो शाहजहां को जैसे वो हीरा मिला वो काफ़ी खुश हो गए और जिस चेयर पे, ठीक है, जो उनका गद्दी था, ठीक है, उस पर कोहिनूर हीरा को जड़वा दिया, जिसे तख्त ए ताउस या मयूर सिंहासन बोलते थे। चलिए उसके बाद धीरे धीरे उनका वंशज आते गया, सिंहासन पे बैठते गया, बैठते गया, बैठते गया। उसके बाद उसी तरह बैठे मोहम्मद शाह रंगीला। उसी समय सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में, ठीक है, मोहम्मद शाह रंगीला के समय ही ईरान का शासक नादिर शाह का भारत में आक्रमण हुआ। ठीक है, वो पूरा भारत में आक्रमण हुआ, दिल्ली को पूरा अच्छे तरह से लूटा। देखिए नादिर शाह का जो आक्रमण होता था वो काफ़ी खतरनाक होता था। वो करता क्या था कि जिस गांव से गुजरता था लेडीज जेंट्स सभी को मारते हुए चल जाता था। मतलब कि समझिए कि जहां जहां से गुजरा पूरा लाश बिछा देता था, लाखों लाख लाश बिछा देता था और लूट मार करके वो चल जाता था। तो इतना खतरनाक था कि दिल्ली में घुसकर मुगल सम्राट का जो सिंहासन था वो लेके चल गया। तो आप सोच सकते हैं कि कितना खतरनाक इसका अटैक रहता होगा कि इसका जब अटैक होता था तो दिल्ली के जो मुगल सम्राट थे वो भी भाग जाते थे कि कहीं हम भी नहीं मर जाएं। तो नादिर शाह का सत्रह सौ उनचालीस में अटैक हुआ और वो अपने साथ मयूर सिंहासन यानी कोहिनूर हीरा को ईरान लेके चले गए। ईरान को फारस भी बोलते हैं। बाद में कोहिनूर हीरा उसके वंशज तथा अफगानिस्तान के शासक शाह शुजा के पास पहुंचे। देखिए नादिर शाह का जो वंशज था शाह शुजा, वो ईरान का शासक बना, उसके पास कोहिनूर हीरा चला गया। राजा रंजीत सिंह ने 1813 ईस्वी में शाह शुजा को पराजित करके कोहिनूर हीरा पुनः वापस प्राप्त किया। तो ये क्वेश्चन आपसे बहुत बार पूछता है कि कोहिनूर हीरा को राजा रंजीत सिंह ने किससे पराजित कर प्राप्त किया था, तो शाह शुजा से। उसके बाद कोहिनूर हीरा क्या हुआ था, पहले भारत के पास था, फिर ईरान चला गया, फिर भारत के पास आ गया। ये हीरा रंजीत सिंह के वंशज दिलीप सिंह के हाथ में गया, फिर ठीक है भारत में था, जिसे उसने इंग्लैंड की महारानी विक्टोरिया को उपहार में दे दिया। और आज कोहिनूर हीरा महारानी के ताज में लगा है। ठीक है, जो भारत का था, पहले ईरान गया, ईरान से फिर भारत आया, जिसको राजा रंजीत सिंह लेके आए थे, छीन के लाए थे शाह शुजा से, और फिर ये जाके इंग्लैंड चला गया। और अभी इंग्लैंड के जो रानी है उसके ताज में ये कोहिनूर हीरा शान से लगा हुआ, जो भारत का है, भारत का अमानत है। लेकिन अगर आप सोचते हैं कि भारत का अमानत है और ये भारत को लौटना चाहिए, तो आपका सोच सही है, क्योंकि इससे हम भी सहमत हैं। लेकिन क्योंकि ये गिफ्ट दे दिया गया था तो इसलिए थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि गिफ्ट का चीज़ तो कोई लौटाएगा नहीं। चलिए अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट अवध। तो देखिए अवध बहुत बड़ा नहीं है, छोटा है थोड़ा बहुत। इसमें इसमें हम लोग को देखना है भैया संस्थापक कौन थे, और इसमें भी बहुत सारे नवाब हुए। इसमें हम लोग को देखना है वजीर नवाब क्या है, आसफ उद्दौला के बारे में थोड़ा जानना है, और वाजिद अली शाह के बारे में जानना है। बाकी डिटेल में अवध बहुत ज़्यादा खास नहीं है, इससे बहुत कम क्वेश्चन पूछा है। चलिए पहला संस्थापक, अवध के संस्थापक शहादत खां बुरहान मुल्क। देखिए आपको क्वेश्चन में फंसाने के लिए सिर्फ बुरहान मुल्क भी लिख सकता है, सिर्फ शहादत खां भी लिख सकता है, तो आप पूरा नाम याद रखिए, शहादत खां बुरहान मुल्क, ये अवध के संस्थापक थे। चलिए अवध भी ठीक है मोहम्मद शाह रंगीला के समय ही ये भी आज़ाद हुआ था। वजीर नवाब, मुगल सम्राट अहमद शाह ने 1748 ईस्वी में सफदर जंग को अपना वजीर नियुक्त किया, इसलिए अवध के शासक वजीर नवाब कहलाता है। देखिए इसमें आपको बताने का एक ही पॉइंट था कि अवध के शासक को वजीर नवाब कहते हैं, बस इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आसफ उद्दौला, देखिए ये पूछा है, क्वेश्चन पूछा है कि बड़ा इमामबाड़ा कहाँ है, तो ये लखनऊ में है। देखिए आसफ उद्दौला ने मुहर्रम मनाने के लिए लखनऊ में इमामबाड़ा का निर्माण करवाया। मोहम्मद मोहम्मद मुहर्रम त्यौहार मनाने के लिए एक बड़ा सा कॉरिडोर, एक बड़ा सा हॉल का निर्माण करवाया था, जिसका नाम है बड़ा इमामबाड़ा। तो कौन करवाया था? आसफ उद्दौला।
आपसे फिर पूछेगा बड़ा इमामबाड़ा कहाँ है, तो लखनऊ में है। चलिए, वाजिद अली शाह ये अवध के अंतिम नवाब थे, ठीक है। डलहौजी ने अठारह सौ चौवन ईस्वी में अवध पर कुशासन का आरोप लगाया और इसकी जांच की मांग की। मतलब देखिए, डलहौजी क्या किया कि आरोप लगा दिया कि अवध के जो शासक है वाजिद अली शाह, ये जनता का शोषण कर रहे हैं, जनता को दबा रहे हैं, इसलिए इसकी जांच होना चाहिए। ये बात इंग्लैंड का, ठीक है, इंग्लैंड भेज दिया गया। अब इंग्लैंड के असेंबली में इस पर चर्चा हुआ और चर्चा के बाद इसकी जांच के लिए एक अधिकारी आउट्रम को भेजा गया। इस बात की जानकारी आउट्रम नामक अधिकारी ने अपने जांच के द्वारा की। डलहौजी ने, अब देखिए, अब जैसे आउट्रम इंग्लैंड से आए इसका जांच करने की, क्या जो डलहौजी आरोप लगाया वो सही है कि गलत, तो डलहौजी आउट्रम को कुछ पैसा वैसा खिला के अपनी ओर मिला लिया और आउट्रम ने अपने रिपोर्ट में लिखा कि वाजिद अली शाह के द्वारा अवध की जनता का शोषण हो रहा है। वो पॉजिटिव रोल देके चला गया कि हाँ भाई, वाजिद अली शाह के द्वारा जनता का शोषण हो रहा है। इस आरोप के कारण अठारह सौ छप्पन ईस्वी में डलहौजी ने अवध को ब्रिटिश प्रांत में मिला लिया और नवाब का पद समाप्त हो गया। चलिए, तो यहाँ से क्वेश्चन कौन-कौन सा है। पहला, कुशासन के आधार पर जब अवध को मिलाया गया उस समय अवध का शासक कौन था? तो ऑप्शन आंसर है Wajid Ali Shah. Question number two, Awadh को किस आधार पर ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया था? तो यह है कुशासन के आधार पर। चलिए, होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप इसको बार-बार देखें, अपना नोट्स बना लें, ठीक है, और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। चलिए, best of luck for your examination. Thank you.